हैलो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया? आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आज है हमारे पास कक्षा नौ का विज्ञान, और आज हम कक्षा नौ के विज्ञान में पढ़ने जा रहे हैं अध्याय नंबर दो। तो आज हमें दूसरा चैप्टर स्टार्ट करना है और दूसरे चैप्टर का नाम है kya hamare paas ass pass ke padarth shuddh hain। तो इस चैप्टर को हमें डिस्कस करना है, पूरे चैप्टर को एक ही लेक्चर में। तो ये कक्षा नौ के विज्ञान का अध्याय नंबर दो का एक वन शॉर्ट वीडियो है और अध्याय दो का नाम है kya hamare ass pass ke padarth shuddh hain। अर्थात इसमें हमें पढ़ना है शुद्ध पदार्थ और अशुद्ध पदार्थ, इनके बारे में पढ़ना है। इंग्लिश में हम कह सकते हैं pure matter and impure matter. तो हमें प्योर और इम्प्योर मैटर के बारे में इस चैप्टर में डिस्कस करना है। ठीक है बेटे, आपका काम है कि आप केवल और केवल ध्यान से समझते रहें बिल्कुल हर एक टॉपिक को। तो इसमें सबसे पहले जो हमें बात करनी है वो करनी है द्रव्य का वर्गीकरण। द्रव्य कह दो या पदार्थ कह दो, एक ही बात है। द्रव्य का वर्गीकरण, पदार्थ या द्रव्य क्या होता है हमने पिछले चैप्टर में डिस्कस कर लिया है। इस दुनिया में कोई भी ऐसी वस्तु जो कुछ स्थान घेरती है, जिसमें कुछ द्रव्यमान होता है और जिसका अनुभव हम अपनी इंद्रियों द्वारा कर सकते हैं, उसे हम कहते हैं पदार्थ। ठीक है, अब पदार्थ या द्रव्य के वर्गीकरण की जब हम बात करते हैं तो बेटे ये जो द्रव्य या पदार्थ है ये मुख्य रूप से दो प्रकार का होता है। एक तो होता है शुद्ध पदार्थ और एक होता है अशुद्ध पदार्थ। अशुद्ध पदार्थ को हम मिश्रण भी कहते हैं। अशुद्ध पदार्थ को हम क्या कहते हैं? मिश्रण। तो पदार्थ मुख्य रूप से दो तरह का हुआ, शुद्ध पदार्थ और अशुद्ध पदार्थ। अब क्या होता है शुद्ध पदार्थ? शुद्ध पदार्थ कोई भी ऐसा पदार्थ होता है जिसके जो सभी कण हैं वे एक जैसे होते हैं। जैसे मैं आपको कहूं कि मेरे पास एक लोहे का टुकड़ा है, तो लोहे के टुकड़े में हर एक कण लोहे का ही होगा। ठीक है, जैसे मैं कहूं कि मेरे पास एक गिलास शुद्ध जल है, तो उसमें हर एक कण अर्थात हर एक अणु जल का ही होगा। तो शुद्ध पदार्थ ऐसा होता है जिसमें सारे के सारे कण या सारे अणु या सारे परमाणु एक ही जैसे होते हैं, उसे हम कहते हैं शुद्ध पदार्थ। तो यहाँ शुद्ध पदार्थ के बारे में आगे हम डिटेल में पढ़ेंगे। अभी तो आपको समझना है कि शुद्ध पदार्थ फिर दोबारा से कितने तरह का होता है, दो तरह का। एक तो होता है तत्व और एक यौगिक। यदि आपसे कोई पूछता है कि द्रव्य कितने प्रकार का होता है तो आपको बताना है द्रव्य मुख्य रूप से दो प्रकार का होता है, एक तो शुद्ध पदार्थ और एक तो अशुद्ध पदार्थ।
फिर किसी ने पूछ लिया कि शुद्ध पदार्थ कितने प्रकार के होते हैं, तो आपको बताना है शुद्ध पदार्थ होते हैं दो प्रकार के, एक तो तत्व और एक यौगिक। शुद्ध पदार्थ दो प्रकार के होते हैं। और ये जो अशुद्ध पदार्थ है इसे हम क्या कहते हैं, इसका दूसरा नाम है मिश्रण। या तो आप मिश्रण कह दो या तो अशुद्ध पदार्थ कह दो। तो हमें मुख्य रूप से इन तीन चीजों के बारे में इस चैप्टर में डिस्कस करना है। एक तो तत्व के बारे में डिस्कस करना है, तत्व का क्या मतलब है, एक यौगिक के बारे में डिस्कस करना है, और एक मिश्रण यानी अशुद्ध पदार्थ के बारे में डिस्कस करना है। इन सभी चीजों को बारी बारी से हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। बस ध्यान से समझते रहो आप। और मिश्रण के बारे में आपको एक चीज और बता देता हूं कि ये जो मिश्रण होता है फिर दोबारा से दो प्रकार का होता है मिश्रण। इसके बारे में भी चैप्टर में अभी हम पढ़ेंगे। एक तो होता है समांगी मिश्रण, समांगी मिश्रण, समांगी मिश्रण का एक दूसरा नाम भी है, समांगी मिश्रण को हम विलयन भी कहते हैं। और एक होता है विषमांगी मिश्रण। कैसा मिश्रण? विषमांगी। तो यदि कोई आपसे पूछता है कि मिश्रण कितने प्रकार के होते हैं, तो आपको बताना है मिश्रण मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, नंबर एक समांगी मिश्रण और नंबर दो विषमांगी मिश्रण। किसी ने पूछ लिया कि समांगी मिश्रण को और किस नाम से जाना जाता है, तो आप कहोगे समांगी मिश्रण को हम कहते हैं विलयन। क्या कहते हैं? विलयन। इन सभी चीजों को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे इसी चैप्टर में। बस आप पूरा ध्यान अपना रखो चैप्टर के ऊपर, जो जो चीज मैं आपको समझाता हूँ बिल्कुल ध्यान से समझते रहो, बिल्कुल ध्यान से, ठीक है बेटे। देखो सबसे पहले हमें बात करनी है तत्व के बारे में। तत्व को इंग्लिश में हम एलिमेंट कहते हैं। क्या कहते हैं? एलिमेंट। आपने पढ़ा होगा कि जो आवर्त सारणी है, आवर्त सारणी हम पढ़ेंगे आगे साइंस में भी। अब तक वैज्ञानिकों ने लगभग 117 118 तत्वों की खोज कर दी है। आवर्त सारणी में जितने भी संकेत लिखे होते हैं वे सब तत्व ही होते हैं। जैसे आपने पढ़ा होगा छोटी कक्षाओं में, सातवीं क्लास में पढ़ा होगा कि लोहे का संकेत क्या होता है, एफ ई होता है। कॉपर का संकेत सी यू होता है, कॉपर को हम तांबा भी कहते हैं। मरकरी यानी पारे का संकेत होता है एच जी। तो ये लोहा, कॉपर, पारा, ब्रोमीन, ऑक्सीजन, ये जितने भी आवर्त सारणी में होते हैं ये सब तत्व होते हैं। अब सवाल यह है कि सर पता चल गया तत्व होते हैं, पर तत्व का वास्तविकता में क्या अर्थ है, क्या होता है तत्व? तो आपको ध्यान रखना है कि यदि मान लो मेरे पास एक लोहे का ही टुकड़ा है, मान लो लोहे का टुकड़ा है मेरे पास एक एफ ई का, लोहे का, और उस लोहे के टुकड़े को मैं तोड़ देता हूं, तो तोड़ने पर उसके जो छोटे-छोटे टुकड़े बनेंगे उनमें भी तो सब में एफ ई होगा, लोहा ही होगा। ऐसा तो है नहीं कि मैंने उस लोहे के टुकड़े को तोड़ दिया और तोड़ने से जो छोटे-छोटे पीस मुझे मिले वे किसी दूसरे पदार्थ के होंगे। भाई टूटने से पहले वो पदार्थ क्या था? लोहा था, और टूटने के बाद भी क्या है? लोहा। अब आप कह रहे जी ये जो लोहे के टुकड़े आपको मिले इन्हें पीस दो ना, आप पीस दो, बिल्कुल पाउडर बना दो, तो पाउडर का हर एक कण भी क्या होगा? लोहा ही होगा, एफ ई ही होगा।
मतलब तत्व वो पदार्थ होता है, तत्व पदार्थ का सरलतम रूप होता है, छोटा रूप बहुत, और वो रूप जिसके ऊपर चाहे आप कोई सी भी विधि लगा दो, कोई सी विधि का मतलब चाहे भौतिक विधि लगा दो या रासायनिक विधि लगा दो, चाहे उसे पीस लो उसका पाउडर बना दो या किसी रासायनिक विधि से आप उसे तोड़ने की कोशिश करो, तो वो जितना भी टूटेगा ना वो अपने रूप को मेंटेन रखेगा। यानी लोहे को कितना भी पीस दोगे रहेगा तो लोहा ही। तो सारे तत्व ऐसे ही होते हैं। जैसे कार्बन है, कार्बन को कितना भी पीस के उसका पाउडर बना दो रहेगा तो कार्बन ही। यानी तत्वों को किसी भी विधि द्वारा आप दो अलग-अलग प्रकार के पदार्थों में नहीं तोड़ सकते, वो जैसा है वैसा ही रहेगा। बिल्कुल पक्की बात है, जैसा है वैसा ही रहेगा। तो यहाँ हमें बात करनी है तत्व या एलिमेंट की परिभाषा क्या लिख कर आनी है। लिख कर आनी है तत्व वे पदार्थ होते हैं जो किसी भी रीति से, रीति का मतलब विधि, जो किसी भी रीति से दो या दो से अधिक भिन्न गुणों वाले पदार्थों में विभाजित नहीं किए जा सकते हैं। मतलब वे अलग-अलग पदार्थों में टूट ही नहीं सकते, जो है वही रहेगा, और न ही और न ही उनसे बनाए जा सकते हैं। मतलब तत्व को ना तो आप दो अलग-अलग प्रकार के पदार्थों में तोड़ सकते और ना ही अलग-अलग प्रकार के पदार्थों से तत्व को बना सकते। तत्व की यही खासियत होती है और यही परिभाषा होती है तत्व की। ठीक है बेटे, जैसे एग्जाम्पल देखो, उदाहरण, लोहा एक तत्व है, लोहे को कितना भी पीस लो लोहा ही रहेगा। ऐसा नहीं होने का कि लोहे को आपने पीस दिया तो कुछ तो बन गया एल्यूमिनियम और कुछ बन गया तांबा, ऐसा नहीं होने का है, लोहा लोहा ही रहेगा। जैसे कॉपर है, कॉपर भी एक तत्व है, ये भी अपना अस्तित्व खोता नहीं है, कितना ही इसे पीस दो, कितना ही कोई सी विधि लगा दो। मरकरी, पारा भी आपको पता है एक ऐसी धातु है, धातु तो है ही पर तत्व है। तत्व कई तरह के होते हैं, तत्व धातु भी होते हैं, अधातु भी होते हैं, उपधातु भी। इसी चैप्टर में आगे डिस्कस करेंगे। ऑक्सीजन भी एक तत्व है। तो बहुत सारे तत्व हैं, जैसा कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया कि तत्व मुख्य रूप से लगभग 117 या 118 प्रकार के तत्वों की खोज वैज्ञानिकों द्वारा कर दी गई है अब तक। ठीक है बेटे, उनमें से बहुत सारे तत्व तो ऐसे हैं जो प्रकृति में हमें नेचुरली यानी प्राकृतिक रूप से उपलब्ध हैं, और कुछ ऐसे हैं जो वैज्ञानिकों द्वारा बनाए गए हैं कृत्रिम विधियों से। ठीक है, आर्टिफिशियली बनाए गए हैं तत्व। देखो, हमें पता चल गया कि तत्व अपने अस्तित्व को कभी नहीं खोता, चाहे आप उसे कितना ही तोड़ लो, कोई सी भी विधि लगा लो, भौतिक विधि या रासायनिक विधि। तो यहाँ नोट में एक बात लिखी हुई है बहुत खास, ये जो तत्व की यह परिभाषा जो हमने अभी पढ़ी ना, ये किसने दी थी? रॉबर्ट बॉयल ने।
और कौन से सन में दी थी? 1960 में दी थी। 1960-61 की बात है। तो रॉबर्ट बॉयल ने सबसे पहले बताया था कि तत्व आखिरकार कैसे होते हैं, क्या खासियत होती है तत्व की। तत्व भी पदार्थ की एक अवस्था है। क्या है? पदार्थ की एक अवस्था है, यानी द्रव्य की एक अवस्था, ऐसी सरल अवस्था, सिद्धि साधी अवस्था जिसे आप दो अलग-अलग प्रकार के पदार्थों में नहीं तोड़ सकते। आप उसे कितना ही तोड़ लो, तत्व हमेशा तत्व ही रहेगा, लोहा हमेशा लोहा ही रहेगा, तांबा हमेशा तांबा ही रहेगा, ऑक्सीजन हमेशा ऑक्सीजन ही रहेगी, ठीक है, एल्यूमिनियम हमेशा एल्यूमिनियम ही रहेगा। तत्व की यह खासियत होती है। जब वो दो अलग-अलग प्रकार के पदार्थों में टूट नहीं रहा तो इसका मतलब वो बहुत सरल है। सरल का मतलब साधारण, ठीक है। तो तत्व के बारे में आपको पता चल गया। फिर दूसरा जो शुद्ध पदार्थ हमें पढ़ना है वो है यौगिक। यौगिक को इंग्लिश में हम कहते हैं कंपाउंड। क्या होता है यौगिक? मान लो आपके पास दो या दो से अधिक तत्व हैं, जैसे मान लो मेरे पास एक तत्व है हाइड्रोजन और एक तत्व है ऑक्सीजन। जब ये दोनों तत्व आपस में मिलेंगे एक निश्चित अनुपात में तो बनता है H2O, ठीक है। हाइड्रोजन के कितने परमाणु हैं? दो, ऑक्सीजन का एक परमाणु है। तो जब दो या दो से अधिक तत्व एक निश्चित अनुपात में आपस में मिलते हैं, उनके बीच रासायनिक संयोग होता है, तो रासायनिक संयोग से एक निश्चित अनुपात में उनके मिलने से बनता है यौगिक। तो यदि कोई आपसे पूछता है कि यौगिक किसे कहते हैं तो आपको जवाब यही देना है। तत्व का तो पता चल गया, तत्व वो पदार्थ होता है जो अपने अस्तित्व को कभी नहीं खोता, जिसके ऊपर आप चाहे कोई सी भी विधि लगा लो वो अपने आप को बनाए रखता है, दो अलग-अलग प्र-, प्रकार के पदार्थों में नहीं टूटता, वो तो तत्व हो गया। और यौगिक क्या हो गया? यौगिक हुआ कि जब दो या दो से अधिक तत्व आपस में मिलते हैं, यानी उनके बीच रासायनिक संयोग होता है, पर उसकी एक शर्त है कि निश्चित अनुपात होता है उनके जुड़ने का आपस में, तो उनके किन के तत्वों के एक निश्चित अनुपात में आपस में जुड़ने पर जो भी पदार्थ बनता है उसे हम कहते हैं यौगिक। क्या कहते हैं? यौगिक। तो यौगिक या कंपाउंड के बारे में आपको क्या लिखना है? यौगिक वे पदार्थ हैं जो दो या दो से अधिक तत्वों के निश्चित अनुपात में, देखो लिखा हुआ है निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोग से बनते हैं। यौगिक के गुण उसके अवयव तत्वों के गुणों से भिन्न होते हैं। ये बहुत काम की चीज है बेटे, ये जो हमने पढ़ा है ना, यौगिक के गुण उसके अवयव तत्वों के गुणों से भिन्न होते हैं। ये चीज सारे बच्चों के समझ में आना बहुत जरूरी है। देखो जैसे यहाँ एक एग्जाम्पल है, चलो इस एग्जाम्पल को ही मैं डिटेल में एक्सप्लेन करता हूँ। एग्जाम्पल है कि जल के गुण उसके अवयवी तत्वों हाइड्रोजन व ऑक्सीजन से भिन्न होते हैं। तो जल के गुण होते हैं भाई, जल में कितने अवयव हैं? देखो जल।
कितने तत्वों से मिलकर बना है? आप कहोगे कि सर दो तत्व हैं इसमें, एक तो हाइड्रोजन है, एक तो ऑक्सीजन है। भले ही हाइड्रोजन के दो परमाणु हो और ऑक्सीजन का एक परमाणु हो, इस बात को छोड़ दो, हमें पता चल गया कि इसमें दो तरह के तत्व हैं, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, इन दोनों से मिलकर बना हुआ है। तो यदि मैं आपको कहूँ कि मुझे यूँ बताओ कि जल में क्या वही गुण हैं जो इसके अवयवों में हैं, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में, तो आप कहोगे कि सर हमारी समझ में ही नहीं आ रहा, क्या बात कर रहे हैं हम। मुझे अच्छा एक बात बताओ, मान लो मैं आपको कहूँ कि हमने एक गिलास में पानी लिया, क्या लिया? पानी, और पानी में थोड़ा सा नमक मिला दिया, उसमें आधा चम्मच नमक मिला दिया या आधे से भी कम, स्वाद के अनुसार, और नमक मिलाने के बाद उसी एक गिलास पानी में हमने मिला दी चीनी, और उसमें हमने मिला दिया नींबू, नींबू का रस भी मिला दिया थोड़ा सा, ठीक है। इससे हमारे पास एक फर्स्ट क्लास शरबत तैयार हो गया आया, जिसे आप सिकंजवी कहते हो, सिकंजवी, ठीक है, सिकंजी कहते हो या सिकंजवी। तो पानी, नमक, चीनी, नींबू, इन सारी चीज़ों को मिला के आपने एक सिकंजवी या शरबत तैयार कर दिया। तो ये जो चीज़ बनी है इसके अवयव यही तो हैं, इनसे ही तो मिलकर बनी है, इसके घटक या अवयव या इसके भाग ये हैं चारों। तो जब आप एक शरबत का एक घूंट पियोगे ना, इस वाले शरबत का, तो मुझे बताओ शरबत का घूंट पीकर क्या आपको उस शरबत में पानी का गुण दिखाई देगा? आप कहोगे कि हाँ सर, पानी का तो वो तरलता तो है ही उसमें, यानी वो जिससे मिलकर बना हुआ उसमें से एक घटक पानी है और उसमें तरलता है, यानी वो पानी के गुण को प्रदर्शित करता है उसका गुण। दूसरा मैं कहूंगा कि जब आपने एक घूंट शरबत की पी, क्या उसमें नमकीन नमक महसूस होगा? आप कहोगे हाँ जी महसूस होगा नमक, पक्की बात है। यानी वो जो है इनसे मिलकर बना हुआ है, वो पानी के गुण को भी प्रदर्शित कर रहा है, नमक के गुण को भी प्रदर्शित कर रहा है। क्या उसमें कुछ मीठा आपको लगेगा टेस्ट में? आप कहोगे कि हाँ सर चटपटा लगेगा, ठीक है, यानी मीठा टेस्ट भी उसमें आएगा, यानी चीनी के गुण को भी प्रदर्शित कर रहा। क्या उस एक घूंट शरबत में आपको कुछ खट्टापन नजर आएगा, महसूस होगा खट्टापन? आप कहोगे कि हाँ सर होगा खट्टापन महसूस। इसका मतलब नींबू के खट्टेपन को यानी नींबू के गुण को भी वो प्रदर्शित कर रहा है। वो एक मिश्रण है, वो मिश्रण जिन भी अवयवों से मिलकर बना है उन सब की उपस्थिति को बताता है एक घूंट शरबत। मिश्रण की तो ये खासियत होती है कि मिश्रण जिन भी अवयवों से, जिन भी पदार्थों से, जिन भी घटकों से, जिन भी भागों से मिलकर बना होता है ना, उन सभी के गुण को प्रदर्शित करता है। यानी मिश्रण के गुण अपने अवयवों के गुणों के मिले जुले, यानी उसका मिश्रित रूप होते हैं उनका सबका।
समझ में आई बात? पर यौगिक नहीं होता ऐसा। यौगिक जिस जिस अवयव से, घटक से, जिस जिस तत्व से मिलकर बना है ना, उसके गुणों को बिल्कुल नहीं दिखाता है। यौगिक का हिसाब ही कुछ उल्टा है। देखो, यहाँ तो समझ में आ गया कि हाँ भाई, शरबत ने इन सब के गुणों को प्रदर्शित किया, उससे पता चल रहा हाँ नमक भी डाल रखा है, इसमें चीनी भी डाल रखी, नींबू भी डाल रखा, पानी तो है ही। पर जब हम यौगिक की बात करते हैं H2O की, ये एक यौगिक है, इसमें दो तत्व आपस में एक निश्चित अनुपात में जुड़े हैं, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दो तत्व। अब यदि मैं हाइड्रोजन के गुण की बात करूँ ना, ठीक है, तो बेटे हाइड्रोजन एक गैस है और बेटे एक ज्वलनशील गैस है। हाइड्रोजन की खासियत यह है कि हाइड्रोजन एक ज्वलनशील गैस है। समझ में आई बात? हाइड्रोजन में आग लग जाती है एकदम। अब दूसरा क्या है? ऑक्सीजन। दूसरा तत्व है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन के बारे में आपको पता ही है, ऑक्सीजन जलाने में सहायक है, जलाने में सहायक। मतलब कहने की बात यह है कि कहीं भी जहाँ भी आग लगती है वहाँ ऑक्सीजन की उपस्थिति में ही लगती है। यदि ऑक्सीजन नहीं है तो आग कैसे लग जाएगी? सबको पता है कि जहाँ ऑक्सीजन होगी वहीं आग लगेगी। तो ऑक्सीजन, चलो मैं O2 लिख देता हूँ जिससे आपका कंफ्यूजन दूर हो जाए। O और O2, O एक परमाणु है, दो परमाणु आपस में जुड़ गए तो ऑक्सीजन गैस बन गई। तो ध्यान से ये समझना है कि बताओ ऑक्सीजन, इसमें जो दो तत्व हैं हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है, हाइड्रोजन तो जलने को तैयार हो रही क्योंकि ज्वलनशील है, और ऑक्सीजन जलाने को तैयार हो रही। ऑक्सीजन तो हर एक चीज को जला देती है, उसका काम ही जलाना है। हम श्वसन क्रिया में ऑक्सीजन लेते हैं ना, तो ऑक्सीजन पता क्यों लेते हैं? क्योंकि हमारी जो कोशिकाओं में खाना होता है ना, कोशिकाओं में फूड होता है, डाइजेस्टेड फूड, तो वो खाने को जलाती है जाकर वहाँ हमारी कोशिकाओं में, जिससे हमें ऊर्जा प्राप्त होती है एटीपी के रूप में, और वो ऊर्जा इकट्ठी होती है माइटोकॉन्ड्रिया में, पता है ना, इसीलिए तो माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस कहते हैं। तो हमने खाना खाया ना, वो खाना हमारा डाइजेस्ट हो गया जाके छोटी आंत में, और पचने के बाद वो खाना खून ने उठा के कोशिकाओं तक पहुँचा दिया। अब उस खाने को जलाकर उससे ऊर्जा भी तो प्राप्त करनी है, और ऊर्जा प्राप्त करने के लिए खाने को जलाना पड़ेगा कोशिकाओं में, और जलाने के लिए क्या चाहिए? ऑक्सीजन। तो हाइड्रोजन है इसमें पानी में, वो तो जलने को तैयार है, और ऑक्सीजन है पानी में, वो जलाने को तैयार है। तो इसका मतलब तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जब आपस में मिलेंगी, एक जलने को तैयार एक जलाने को तैयार, इसे तो खतरनाक विस्फोटक पदार्थ होना चाहिए था पानी को, खतरनाक आग पैदा करने वाला विस्फोटक पदार्थ। पर सच्चाई तो आपको पता है, ये आग पैदा करने वाला कोई बम या विस्फोटक पदार्थ नहीं है पानी, ये तो आग को और बुझाता है।
आग को तो बुझाता है पानी, और इसके जो अवयव हैं उसमें हाइड्रोजन तो जलने को तैयार है, ऑक्सीजन जलाने को तैयार है, पर पानी जो गुण दिखा रहा है वो अपने अवयवों से बिल्कुल अलग गुण दिखाता है। अपने अवयवों से क्या दिखाता है? अलग गुण। तो जभी तो यहाँ लिखा है, यहाँ लिखा है कि यौगिक के गुण उसके अवयव तत्वों के गुणों से भिन्न होते हैं। जैसे एग्जाम्पल में लिखा कि H2O के गुण, पानी के गुण उसके अवयवी तत्वों हाइड्रोजन व ऑक्सीजन से भिन्न होते हैं। बताओ समझ में आएगा बात? आ गई समझ में? तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है, रखोगे ध्यान? चलो आगे आ जाओ। पता चल गया ना यौगिक किसे कहते हैं? यौगिक का मतलब जब दो या दो से अधिक तत्व एक निश्चित अनुपात में आपस में जुड़ेंगे तो यौगिक बनेगा। ठीक है, तत्व किसे कहते हैं? जो अपने अस्तित्व को कभी नहीं खोएगा, चाहे उसके ऊपर कितना ही थर्ड डिग्री लगा दो, चाहे उसके ऊपर। अब हम बात करेंगे तीसरे प्रकार के पदार्थ की, जिसे हम कहते हैं मिश्रण या मिक्सचर। मतलब जब दो या दो से अधिक पदार्थों को आप आपस में मिलाओगे ना, और किसी भी अनुपात का ध्यान नहीं रखोगे और उनके बीच रासायनिक संयोग नहीं होगा, तो दो या दो से अधिक पदार्थों को किसी भी अनुपात में आपस में जब हम मिलाते हैं तो हमें मिश्रण प्राप्त होता है। जब दो या दो से अधिक तत्वों को निश्चित अनुपात में मिलाते हैं तो बनता है यौगिक। और जब दो या दो से अधिक पदार्थों को, पदार्थों में कुछ भी हो सकते हैं, परमाणु भी हो सकते हैं, अणु भी हो सकते हैं, ठीक है, यौगिक भी हो सकते हैं। जब दो या दो से अधिक पदार्थों को आप किसी भी अनुपात में यानी अनिश्चित अनुपात में आपस में मिलाओगे और उनके बीच रासायनिक संयोग नहीं होगा तो मिश्रण बनता है। तो यहाँ लिखा हुआ है मिश्रण की परिभाषा में दो या दो से अधिक पदार्थों के किसी भी अनुपात में मिलने से मिश्रण प्राप्त होते हैं। ठीक है, समझ में आई बात? अब यहाँ एक चीज समझनी है कि किसी मिश्रण के गुण उसके अवयवों के गुणों को प्रदर्शित करते हैं। देखो शरबत का उदाहरण, सिकंजी का उदाहरण अभी दिया था आपको, वो एक मिश्रण है, उसमें कोई पदार्थों का अनुपात निश्चित तो नहीं है। आपने एक गिलास सिकंजवी या शरबत बनाया तो उसमें आप नमक आप अपनी इच्छा अनुसार ही तो डाल लोगे या फिक्स है भाई नमक इतने ग्राम ही डालना, फिक्स तो नहीं है अनुपात। चीनी भी आप अपने स्वाद के अनुसार डाल लोगे। कुछ तो ऐसे लोग हैं जो नमक या चीनी डालने की नहीं, दोनों में से एक चीज डाल लेंगे, और नींबू भी आप अपने स्वाद के अनुसार डाल दोगे। तो कोई निश्चित अनुपात तो नहीं होता। यदि निश्चित अनुपात होता और उनके बीच रासायनिक क्रिया होती और वे तत्व होते तो हम कहते कि मिश्रण नहीं बना है, यौगिक बना है। ठीक है, तो यहाँ किसी मिश्रण के गुण उसके अवयवों के गुणों को प्रदर्शित करते हैं। जैसे एग्जाम्पल देखो, पानी में नमक मिलाया, चीनी मिलाई, नींबू का मिश्रण।
ठीक है, मतलब पानी, नमक, चीनी और नींबू का जो मिश्रण है, उस मिश्रण को जिसे आप सिकंजवी या शरबत कहते हो, उसके अंदर खासियत यह है कि वो पानी के गुणों को प्रदर्शित करता है क्या? हाँ जी, नमक के गुणों को भी प्रदर्शित करता है, चीनी के गुणों को भी और नींबू के गुणों को भी। तो जब भी लिखा है किसी मिश्रण के गुण उसके अवयवों के गुणों को प्रदर्शित करते हैं, ठीक है ना। चलो आगे चलो। अब हमें सीखना है मिश्रण के प्रकार। हमें सीखना है मिश्रण के प्रकार या टाइप्स ऑफ मिक्सचर। देखो बेटे, मिश्रण दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। ध्यान रखना, मिश्रण मुख्य रूप से कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। उसमें जो पहला प्रकार हमें पढ़ना है वो है समांगी मिश्रण, या फिर आप कह सकते हो होमोजीनियस मिक्सचर। क्या होता है समांगी मिश्रण? सम माने समान, अंगी माने अंग। मान लो आपके पास एक बर्तन में आपने कोई मिश्रण तैयार किया है, इस तरीके से ये बर्तन में आपने मिश्रण तैयार कर दिया। जैसे मैं आपको कहूँ कि मान लो हमारे पास पानी है और पानी में आपने नमक घोल दिया, तो ये एक मिश्रण ही तो है, क्योंकि इसमें किसी निश्चित अनुपात की आवश्यकता नहीं है। इस पानी में चाहे आप एक चम्मच नमक घोल दो या दो चम्मच घोल दो, कोई निश्चित अनुपात नहीं है। तो जब पानी में नमक को घोल दोगे, घुलने के बाद आपको पता है कि इस पूरे पानी में नमक के कण होंगे इस तरीके से, नमक के अणु होंगे इस तरीके से। तो उनका जो पानी और नमक है, दोनों का जो वितरण होगा वो एक समान होगा। वितरण माने डिस्ट्रीब्यूशन, यानी ऐसा नहीं होने का कि नमक घुलने के बाद एक कोने में बैठा हुआ है, यहाँ यूँ कह रहा कि मैं तो यहीं रहूंगा, फिर उस भाग में तो नमक कम है और इस भाग में नमक ज्यादा है। यदि किसी भी मिश्रण, कोई भी मिश्रण आपको ऐसा नजर आता है कि उसमें जितने भी घटक हैं, दो घटक तो होंगे ही जब मिश्रण बनेगा, दो चीजें तो होंगी तभी तो मिश्रण बनेगा। अकेला क्या मिश्रण बना लेगा? अकेला तो मिश्रण बना ही नहीं सकता। यदि खाली पानी पानी ले लूं तो मिश्रण थोड़ा ही है, और यदि खाली नमक नमक ले लूं तो मिश्रण नहीं है, वो तो शुद्ध पदार्थ है। खाली पानी पानी ले रहा तो उसे आप यौगिक कहोगे, खाली नमक नमक लेते हो आप यदि, उसे भी यौगिक कहोगे। तो यहाँ हमने दो पदार्थों को आपस में मिलाया है और मिलने के बाद हम एक चीज नोट कर रहे हैं कि नमक इसमें घुलते ही गायब हो गया। ऐसा पता क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि पानी और नमक के कणों का आकार लगभग बराबर है। जिस मिश्रण में जो अवयव आपने इस्तेमाल करे हैं मिश्रण को बनाने के लिए, उन अवयवों के, उन घटकों के, उन भागों के कणों का आकार लगभग समान होता है ना, तो वे कण एक दूसरे के अंदर छिप जाते हैं और आपको सारे अवयव दिखाई नहीं देते।
यदि दूर रखा हुआ पानी है, उसमें नमक घुला हुआ है, चीनी, आप बिना टेस्ट करे आप पहचान नहीं सकते वो क्या है, क्योंकि वे गायब हो गए घुलने के बाद, क्योंकि उनके कणों का आकार पानी के कणों के आकार के लगभग बराबर हो गया। तो समांगी मिश्रण का मतलब सम माने समान, अंगी माने अंग, जिनके कणों का आकार, जिसके घटक के कणों का आकार एक जैसा हो और जिसके सारे घटक दिखाई ना देते हो और उनका वितरण एक समान हो, उसे कहते हैं समांगी मिश्रण। देखो, पहली बात, समांगी मिश्रण की परिभाषा। जिस मिश्रण के अवयवों के कणों का आकार लगभग समान, मतलब पानी के कणों का नमक के कणों का घुलने के बाद साइज बराबर हो गया, लगभग लगभग समान होता है, तथा उनका वितरण भी समान होता है। वितरण माने ऐसा नहीं कि नमक एक कोने में इकट्ठा हो गया, पूरे में समान रूप से फैल जाएगा। समांगी मिश्रण कहलाता है। ऐसा होता है समांगी मिश्रण। मतलब एक तो अवयवों के कणों का आकार बराबर होना चाहिए लगभग, और वितरण समान होना चाहिए पूरे के पूरे बर्तन में। ठीक है। अच्छा, एक खासियत और है समांगी मिश्रण की। समांगी मिश्रण के सभी अवयवों को अलग अलग देखा नहीं जा सकता है। बताओ, नमक घुलने के बाद दिखाई देगा क्या? इसमें चीनी भी घोल देना, वो भी नहीं दिखाई देने की, वो भी गायब हो जाएगी। तो समांगी मिश्रण की खासियत ये होती है कि उसके जो सारे अवयव हैं वे दिखाई नहीं देते हैं। ठीक है बेटे। अगली बात, समांगी मिश्रण को विलयन भी कहते हैं। ये शब्द आ रहा है यहाँ, विलयन। जो भी समांगी मिश्रण होगा उसे आप विलयन कहोगे। यदि कोई आपसे पूछता है ना विलयन किसे कहते हैं, तो आपको परिभाषा देनी, दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को विलयन कहते हैं। ये परिभाषा याद करते हैं बच्चे, दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को विलयन कहते हैं। अब एग्जाम्पल देखो समांगी मिश्रण का। यदि आप पानी में नमक मिला दोगे तो समांगी मिश्रण है, क्योंकि नमक घुलते ही गायब हो जाएगा एकदम। यदि पानी में आप चीनी मिला दोगे तो वो भी समांगी मिश्रण है, क्योंकि चीनी घुलते ही गायब हो जाएगी। क्यों गायब होगी? क्योंकि दोनों के कणों का आकार लगभग बराबर है, इसलिए गायब हो गए, और छोटा है बहुत ज़्यादा साइज। पानी में यदि नींबू घोल दोगे तो ये भी समांगी मिश्रण बनेगा, क्योंकि नींबू का जो रस है वो दिखाई नहीं देने का घुलने के बाद। तो आपको पता चल गया ना समांगी मिश्रण की क्या खासियत होती है। एग्जाम्पल, जब भी हम किसी टॉपिक को डिस्कस करते हैं तो उसके एग्जाम्पल हमें याद रखने चाहिए। यदि कोई आपसे पूछता है समांगी मिश्रण किसे कहते हैं, तो आप उदाहरण याद रखो, पानी में नमक घोल रखा वो समांगी मिश्रण है। ये जो हमारी हवा है ना, यह हवा भी समांगी मिश्रण है, क्योंकि हवा में बहुत सारे अवयव हैं। बताओ हवा में नाइट्रोजन है या नहीं, ऑक्सीजन है या नहीं, कार्बन डाइऑक्साइड है या नहीं, हीलियम है या नहीं, आर्गन है या नहीं, बहुत सारी गैसें हवा में हैं। बताओ कोई सा घटक, कोई सी गैस दिखाई दे रही क्या आपको? आप कहोगे ना जी कोई सी भी गैस नहीं दिखाई दे रही, क्योंकि उन सभी गैसों के कणों का आकार लगभग बराबर है और वो इतना छोटा है कि हम उसे देख नहीं सकते हैं।
ठीक है, बहुत ज़्यादा पावरफुल सूक्ष्मदर्शी की आवश्यकता है, बहुत शक्तिशाली सूक्ष्मदर्शी की, हवा के कणों को देखने के लिए। समझ में आ रही बात? अब देखो, पता चल गया समांगी मिश्रण जब हम याद रखना है तो हमें उसका उदाहरण अपने दिमाग में ले आना चाहिए एकदम। ठीक है, जब भी समांगी मिश्रण की बात होती है तो नमक में पानी घोल दो, सॉरी पानी में नमक घोल दो, उल्टा ही बोल दिया, पानी में नमक घोल दो। <laughs> देखो नंबर दो, दूसरे प्रकार का जो मिश्रण होता है उसे हम कहते हैं विषमांगी मिश्रण या हेट्रोजीनियस मिक्सचर। क्या होता है विषमांगी मिश्रण? विषमांगी का मतलब विषम है यानी अलग-अलग हैं, अंगी माने अंग, जिसके अवयव जिसके भाग अलग-अलग हैं, उनके कणों का आकार अलग-अलग है, वे आपस में मिलने के बाद अलग-अलग दिखाई दे रहे। जैसे मैं आपको कहूं कि मेरे पास एक गिलास में पानी है और उस पानी में आप रेत घोल दो, तो बताओ रेत घुलने के बाद गायब हो जाएगी क्या? नहीं, गायब नहीं होगी। रेत तो आपको दिखाई देगी, आप उस गिलास में पहचान लोगे कि इस पानी में तो रेत है, यानी उसके दोनों अवयव, पानी भी अलग दिखाई दे रहा आपको, रेत भी अलग दिखाई दे रहा, तो वो विषमांगी मिश्रण है। उसमें वितरण एक समान नहीं होने का रेत का। यदि आप उसे चम्मच से घोल दोगे तो, तो रेत ऊपर ऊपर मिली रहेगी, और यदि आप उसे शांति से रख दोगे ना एक गिलास पानी को जिसमें रेत घोल रखा है, तो रेत नीचे नहीं बैठ जाएगी, सारी बैठ जाएगी ना। तो बताओ जब रेत नीचे बैठ गई तो रेत का वितरण पूरे पानी में बराबर थोड़ा ही होगा, समान वितरण थोड़ा ही होगा, नीचे नीचे बैठ गई, ज्यादा ऊपर है ही नहीं। तो ऐसा होता है विषमांगी मिश्रण। देखो, जिस मिश्रण के अवयवों के कणों के आकार में इतना अंतर होता है कि सभी अवयवों को अलग-अलग देखा जा सकता है, विषमांगी मिश्रण कहलाता है। मतलब पानी के कणों का आकार और रेत के कणों का आकार अलग-अलग है, इसलिए दोनों दिखाई दे रहे, विषमांगी मिश्रण है। जब आपकी मम्मी कच्चे चावल और कच्चे दाल उन दोनों को मिला के आपको दे देगी किसी दिन, जब आपसे ज़्यादा परेशान हो जाएगी और कहेगी दोनों को अलग-अलग करो जब तुम्हारे पास कुछ काम है ही नहीं, तो आप दाल का एक-एक दाना अलग देख पाओगे चावलों के अंदर, देख पाओगे ना, तो वो विषमांगी मिश्रण है। क्या है? विषमांगी मिश्रण। यदि आपको रेत और बजरी, बजरी को कुछ लोग गिट्टी भी कहते हैं, तो रेत और बजरी इन दोनों को मिलाओगे तो दोनों चीजें अलग-अलग दिखाई देंगी आपको, यानी ये भी क्या है? विषमांगी मिश्रण है। तो यहाँ लिखा हुआ है जिस मिश्रण के अवयवों के कणों के आकार में इतना अंतर होता है कि सभी अवयवों को अलग-अलग देखा जा सकता है, विषमांगी मिश्रण कहलाता है। जैसे पानी और रेत, पानी में रेत मिलाओगे दोनों दिखाई देंगे, साफ पता चलेगा रेत घोल रखा, तो विषमांगी मिश्रण है। जैसे रेत में आपने बजरी मिला दी, बजरी कह दो या गिट्टी कह दो, दिखाई देंगे कि रेत और बजरी दो चीज हैं इसमें, तो यह भी विषमांगी मिश्रण है।
जल में आप तेल मिला दो, जैसे जल में सरसों का तेल मिला दो, तो जब तक आप उसे घुमाते रहोगे जब तक तो मिला रहेगा, और जब वो उसे शांति से रख दोगे तो सरसों का तेल तो ऊपर आ जाएगा, पानी नीचे है। तो बताओ विषमांगी मिश्रण नहीं है क्या? इसी तरह मिट्टी का तेल भी पानी में मिला दोगे तब भी तो ऐसा ही होगा, मिट्टी का तेल माने केरोसिन। तो ऐसे होते हैं विषमांगी मिश्रण। ठीक है बेटे, अब आते हैं अगले पॉइंट पर, ध्यान से समझना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। ये क्या है बताओ क्वेश्चन? क्वेश्चन है यौगिक और मिश्रण, यौगिक और मिश्रण में क्या अंतर है? What is the difference in between compound and mixture. ठीक है, मैंने आपको बताया था कि यौगिक कब बनता है, जब दो या दो से अधिक तत्व आपस में निश्चित अनुपात में मिलते हों, रासायनिक संयोग से बनता है यौगिक। और मिश्रण कब बनता है, जब दो या दो से अधिक पदार्थ किसी भी अनुपात में आपस में मिल जाते हों। अब देखो, जब हमें इनमें अंतर सीखना हो ना, दोनों में, इन दोनों में अंतर सीखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये बात तो पक्की है, हमें अंतर सीखना है यौगिक और मिश्रण में। जब भी हम किसी भी टॉपिक का कंपैरेटिव स्टडी करते हैं, तुलनात्मक अध्ययन करते हैं कि एक को इधर लिख लिया एक को इधर, और उनके गुणों में अंतर कर रहे, तो हमें वे टॉपिक बहुत अच्छे क्रिस्टल क्लियर हो जाते हैं बिल्कुल। इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि हमें तुलनात्मक अध्ययन करना चाहिए। ठीक है, देखो यौगिक, यौगिक में पहली बात, दो या दो से अधिक तत्वों के निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोग से बनते हैं। यह तो परिभाषा ही है। जब दो या दो से अधिक तत्व आपस में निश्चित अनुपात में मिलेंगे और उनके बीच रासायनिक संयोग होगा तो यौगिक बनेंगे। मिश्रण देखो, दो या दो से अधिक पदार्थों के किसी भी अनुपात में मिलने से बनते हैं। भाई दो या दो से अधिक पदार्थ, अब यहाँ कंफ्यूजन पदार्थ में नहीं होना चाहिए। पदार्थ का मतलब परमाणु भी ले लो, चाहे अणु ले लो, चाहे यौगिक ले लो, चाहे फलाना ढिमकाना एरा गैरा नत्थु खैरा, कोई सा भी पदार्थ ले लो आप, इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो निश्चित अनुपात में यदि यहाँ शर्त है तत्व, यहाँ तत्व जरूर है, और यहाँ तत्व की जगह क्या है, पदार्थ। अब तत्व भी अपने आप में एक पदार्थ ही है, ध्यान रखना, चाहे तत्व ले लियो यहाँ। ठीक है बेटे, तो दो या दो से अधिक तत्वों के निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोग से बनते हैं यौगिक, और दो या दो से अधिक पदार्थों के किसी भी अनुपात में मिलने से बनते हैं मिश्रण। दूसरा अंतर, इनका संगठन सदैव स्थायी होता है। मतलब संगठन स्थायी का मतलब, जैसे हम एक यौगिक ले रहे H2O, ये एक यौगिक है, इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात एक अनुपात आठ ही रहेगा, भारात्मक अनुपात। यह भारात्मक अनुपात है, वजन का अनुपात है दोनों के एक अनुपात आठ। अब यहाँ सोच रहे होंगे जी कैसे, देखो हाइड्रोजन के दो परमाणु हैं और एक परमाणु का परमाणु भार होता है एक AMU, तो दो का दो हो जाएगा। ऑक्सीजन का परमाणु भार होता है सोलह, इसका दो, इसका सोलह हो गया। तो जब आप दो अनुपात सोलह को दो से डिवाइड करोगे तो दो ही कम दो और दो अट्ठे सोलह नहीं हो जाएगा, दो ही कम दो और दो अट्ठे सोलह, तो एक अनुपात आठ आया। यानी इनका संगठन सदैव स्थायी होता है, इनका संगठन बदलता नहीं है। यहाँ देखो, मिश्रण का संगठन स्थायी नहीं होता। आपकी मर्जी, एक चम्मच नमक डाल दो, दो चम्मच डाल दो, चाहे आधा चम्मच डाल दो, चाहे डाल लो ही ना। बताओ स्थायी है क्या इनका संगठन? नंबर तीन, यौगिक के गुण उनके अवयव से अलग-अलग होते हैं। यौगिक के गुण उसके अवयवों से अलग होते हैं। अभी जल का उदाहरण लिया था, हाइड्रोजन का गुण जलने का, ऑक्सीजन का जलाने का, पर पानी तो आग बुझा रहा, उल्टा ही गुण दिखा रहा। तो यौगिक के गुण उसके अवयवों से अलग होते हैं और यहाँ मिश्रण के गुण उसके अवयवों के समान होते हैं, यानी उसके अवयवों के गुणों के मिले जुले गुण उसके अवयवों के गुणों का मिश्रण होते हैं। सिकंजवी में सारे गुण थे ना हर एक चीज के। नंबर चार, यौगिक के अवयवों को किसी भी भौतिक विधि द्वारा पृथक नहीं किया जा सकता। जैसे मैं आपको कहूं कि आप एक गिलास पानी ले लो और आप एक गिलास पानी को लेके हथौड़े से पीटना शुरू कर दो और उसमें से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अलग करना है, तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अलग कर दोगे क्या आप? नहीं कर सकते। आप कहोगे जी पानी को पीटने से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन अलग नहीं होने की है क्योंकि वो यौगिक है। आप उसे पानी को गर्म करके देख लो, तो यदि पानी को बर्तन में लेके गर्म करोगे जो बचेगा वो भी पानी और जो उड़ के भाग गया वो भी पानी, वाष्प ही तो होगी, जल वाष्प है तो एच टू ओ ही। तो कोई भी भौतिक विधि आप लगा लेना, चाहे आप पानी को छानना शुरू कर देना कि ऑक्सीजन ऊपर रह जाए और हाइड्रोजन नीचे निकल जाए, तो भी नहीं होने का। तो यौगिक में जो अवयव होते हैं, यौगिक में जो तत्व होते हैं, उन्हें तत्वों को आप भौतिक विधि द्वारा अलग नहीं कर सकते। नंबर चार, इसमें देखो जरा, मिश्रण के अवयवों को भौतिक विधि द्वारा अलग किया जा सकता है। जैसे मैं आपको कहूं कि पानी में हमने नमक मिला रखा, आपको दोनों को अलग करना, गर्म कर दो, पानी भाप बन के उड़ जाएगा, नमक नमक बच जाएगा बर्तन में। बताओ सच नहीं है क्या? हो नहीं गया अलग। और मैं आपको कह रहा कि एच टू ओ में से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को गर्म करके या पीट के अलग कर दो, नहीं कर सकते आप। अब यदि आपके पास सरसों है, सरसों के दाने, सरसों का तेल तो आपने यूज किया होगा, तो सरसों के दाने होते हैं ना, जो खेत में सरसों होती है पीली पीली, तो उसकी फली लगती है, दाने होते हैं सरसों के। सरसों के दाने और चावल ये दोनों मिक्स कर दिए किसी ने, तो बताओ मिश्रण है, मिश्रण ही तो बना, और मिश्रण में भी विषमांगी मिश्रण बना, आप अलग अलग कर दोगे उन्हें?
आप कहोगे कि हाँ हमारे घर में एक छलनी रखी हुई है, ऐसी मम्मी यूज़ करती हैं उसे। उस छलनी के जो छिद्र हैं उनका साइज इतना होगा कि सरसों के दाने तो नीचे निकल जाएंगे पर चावल के दाने नहीं निकलेंगे, तो आप अलग कर लोगे उन्हें आराम से। अब एक एक दाने को उठा के चुगना उसे, वो बीनना उसे, वो तो बहुत मुश्किल काम है, उसमें तो जमाने बीत जाएंगे, ठीक है। तो हर एक जो अशुद्ध पदार्थ होता है ना, मिश्रण एक अशुद्ध पदार्थ है, अशुद्ध पदार्थों को उसके जो उसमें जो जो चीज हैं, जो जो उसमें घटक हैं अवयव, उनमें से किसी को आप अशुद्धि भी कह सकते हो। जो कम मात्रा में होता है ना उसे अशुद्धि कहते हैं हम। कोई भी मिश्रण है, जैसे पानी में नमक घोल दिया आपने, तो पानी और नमक में कम कौन होगा? नमक, तो मैं नमक को अशुद्धि कहूंगा, समझ रहे हैं ना। तो मिश्रण के अवयवों को भौतिक विधियों द्वारा पृथक किया जा सकता है, ठीक है बेटे। अब आते हैं नंबर पांच पर। नंबर पांच, पांचवा अंतर, यौगिक के निर्माण में ऊष्मा अवशोषित या उत्सर्जित होती है। जब भी यौगिक बनता है तो या तो ऊष्मा निकलेगी बाहर और या तो ऊष्मा अवशोषित होगी। और यहां बताओ, मिश्रण के निर्माण में ऊष्मा अवशोषित या उत्सर्जित नहीं होती। जब भी मिश्रण बनता है ना तो ऊष्मा निकलती है और ना ही ऊष्मा अवशोषित होती है। मिश्रण के निर्माण में कुछ नहीं होता, यौगिक के निर्माण में होता है। यह ध्यान रखना है। क्यों होता है, क्लास अलेवेंथ और ट्वेल्थ में, टेंथ में भी चलो देख लेंगे हम इस पॉइंट को, पर अभी तो मैं थोड़ा सा हिंट दूंगा, ज्यादा डिटेल में नहीं घुसूंगा। जब भी कोई भी यौगिक बनता है ना, यौगिक के बनने में परमाणु आपस में जुड़ते हैं, और जब भी परमाणु आपस में जुड़ते हैं तो ऊष्मा निकलती है बाहर। अब आप कहोगे कि सर हाँ ठीक है, ऊष्मा उत्सर्जित होती है, पर आपने यहाँ अवशोषित भी तो लिखवाया। भाई कुछ यौगिक ऐसे हैं कि उनके निर्माण में ऊष्मा अवशोषित होती है, ठीक है। ये सारी बातें हम अगले लेवल पे पढ़ेंगे, यानी क्लास टेंथ, अलेवेंथ, ट्वेल्थ में। अभी मैं ज्यादा डिटेल में यहाँ घुसना नहीं चाहता, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। नंबर छह, छठा अंतर, यौगिकों, यौगिक के प्रत्येक भाग का संगठन समान होता है। कोई भी यौगिक है उसके हर एक भाग का संगठन एक जैसा होगा। हर एक भाग का संगठन समझ रहे हैं आप? हर एक भाग का संगठन, लोहे, आप कोई यौगिक लो, जैसे पानी ले लो, पानी तो एक यौगिक है एच टू ओ। आप एक बर्तन में पानी लो, तो उस, जैसे एक बाल्टी में पानी ले लिया, तो उस बाल्टी के इधर जो संगठन होगा पानी का, यानी उसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात एक अनुपात आठ के अनुपात में होगा, बाल्टी में नीचे की तरफ भी वही अनुपात होगा। ऐसा नहीं है कि ऊपर अनुपात कुछ और है नीचे कुछ और है, प्रत्येक भाग का संगठन एक जैसा होगा, ठीक है बेटे। तो यौगिक के प्रत्येक भाग का संगठन समान होता है, और यहाँ मिश्रण के प्रत्येक भाग का संगठन समान हो भी सकता है और नहीं भी। लो जी, फंस गई करारी, समान हो भी सकता है और नहीं भी, इसका क्या मतलब है? मैं बता रहा इसका मतलब क्या है। आपको पता है मिश्रण दो तरह के होते हैं, एक तो होता है समांगी मिश्रण और एक होता है विषमांगी मिश्रण। तो समांगी मिश्रण के तो प्रत्येक भाग का संगठन एक जैसा होगा। जैसे आप पानी में नमक घोल दो बढ़िया तरीके से, और उसे रख दो, तो नमक की सांद्रता जितनी ऊपर की तरफ होगी उतनी ही बर्तन में नीचे की तरफ होगी सांद्रता, क्योंकि पानी और नमक का मिश्रण एक समांगी मिश्रण है। पर यदि मैं कहूं पानी में रेत घोल दो, तो अब बन गया वो विषमांगी मिश्रण। तो बताइए उसमें ऊपर रेत की जितनी सांद्रता होगी नीचे भी उतनी ही होगी क्या? आप कहोगे नहीं सर, उसे थोड़ी देर रख के देखो, नीचे सांद्रता बहुत ज़्यादा हो जाएगी और ऊपर हो जाएगी बहुत कम। तो मिश्रण दो तरह के होते हैं ना, एक तो समांगी और एक तो विषमांगी। तो समांगी मिश्रण के तो प्रत्येक भाग का संगठन एक जैसा होगा, पर विषमांगी मिश्रण के प्रत्येक भाग का संगठन एक जैसा नहीं होगा। इसलिए यहाँ लिखा है कि मिश्रण के प्रत्येक भाग का संगठन समान हो भी सकता है यदि वो समांगी मिश्रण है, और नहीं भी यदि वो विषमांगी मिश्रण है। बताओ अंतर समझ में आया क्या यौगिक और मिश्रण में? बहुत इंपॉर्टेंट था ये क्वेश्चन। अच्छा, इसके जो पीडीएफ नोट्स हैं ना, जिनसे मैं पढ़ा रहा आपको, ये पीडीएफ नोट्स आपको एप्लीकेशन पर मिल जाएंगे। जो हमारा एप्लीकेशन है kmd Saharanpur play store पर, उस एप्लीकेशन पर आपको सारी चीज मिल जाएगी बिना किसी डिस्टर्बेंस के। अब जैसे कि आप वीडियो देख रहे, तो वीडियो को देखते देखते बीच में आपके एडवर्टाइज आ रहे होंगे, बिल्कुल आ रहे ना एडवर्टाइज बीच बीच में। ये एडवर्टाइज बच्चों को डिस्टर्ब करते हैं बहुत ज़्यादा। और दूसरा क्या होता है, दूसरी चीज़ ये होती है कि जब आप वीडियो देख रहे हो यूट्यूब पर, तो वहाँ क्या होता है, यूट्यूब पर एक दूसरी प्रॉब्लम होती है, दूसरे भी वीडियो आपको नज़र आते हैं बीच बीच में, तो आपका ध्यान भटक जाता है। तो यदि आप अपना ध्यान नहीं भटकाना चाहते हो बिल्कुल भी, पूरी पढ़ाई करना चाहते हो, टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते और आपको नोट्स भी चाहिए, आपको टेस्ट सीरीज भी चाहिए, सारी चीज़ चाहिए, तो आप प्ले स्टोर पर जाकर एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो kmd Saharanpur. वहाँ बिना किसी डिस्टर्बेंस के और ढूंढना भी नहीं पड़ने का आपको कुछ भी, सारी चीज़ सिस्टमेटिक वे में लगी हुई मिलेगी। ठीक है बेटे, देखो अब हम बात करते हैं समांगी मिश्रण की या समांगी द्रव्य की। समांगी, सम माने समान, अंगी माने अंग। जिस द्रव्य के, द्रव्य माने पदार्थ है, ध्यान रखना, कुछ बच्चे द्रव्य और द्रव में ही कंफ्यूज होते हैं। देखो द्रव्य का मतलब तो होता है पदार्थ और द्रव का मतलब होता है पदार्थ की एक अवस्था। पता है ना इस चीज का? द्रव्य माने पदार्थ और द्रव माने पदार्थ की अवस्था। तो जिस द्रव्य के प्रत्येक भाग का संगठन समान हो या समान होता है उसे समांगी द्रव्य कहते हैं। जैसे तत्व, तत्व का मतलब लोहे का टुकड़ा ले लो, हर एक उसका भाग एक जैसा ही होगा। यदि आपने चांदी का टुकड़ा ले लिया, हर एक भाग एक जैसा होगा। यदि आपने एल्यूमिनियम का टुकड़ा ले लिया, एक जैसा होगा। एक बाल्टी में पानी ले लिया, हर एक भाग का संगठन एक जैसा होगा। तो जिस द्रव्य के प्रत्येक भाग का संगठन समान होता है उसे ही कहते हैं समांगी द्रव्य। जैसे तत्व है, यौगिक है और समांगी मिश्रण है। तो समांगी द्रव्य तीन तरह के हो सकते हैं, तत्व, यौगिक और समांगी मिश्रण। अभी मैंने थोड़ी देर पहले भी आपको समझाया था। फिर हम बात करेंगे विषमांगी द्रव्य की।
जिस द्रव्य के प्रत्येक भाग का संगठन समान नहीं होता है, जैसे विषमांगी मिश्रण। अभी पानी में रेत घोल के दिखाया था आपको, प्रत्येक भाग का संगठन एक जैसा नहीं होता। चलो आगे चलते हैं हम। अब हम पढ़ेंगे, एक क्वेश्चन है, देखो एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, शुद्ध पदार्थों से आप क्या समझते हैं? भाई शुद्ध पदार्थ का मतलब जिसमें कोई दूसरी चीज ना हो, वही वही पदार्थ हो, ठीक है। जो पदार्थ एक जैसी प्रकृति वाले कणों से मिलकर बने होते हैं, एक ही जैसे कणों से शुद्ध पदार्थ कहलाते हैं, जैसे तत्व और यौगिक। अभी मैंने पढ़ाया था कि शुद्ध पदार्थ दो तरह के होते हैं, तत्व और यौगिक। तो यदि शुद्ध पदार्थों से आप क्या समझते हैं, क्वेश्चन आ जाता है तो ये आंसर लिखना है। शुद्ध पदार्थ का मतलब जो पदार्थ एक जैसी प्रकृति वाले कणों से मिलकर बने होते हैं। अगला क्वेश्चन, ये भी एनसीईआरटी का ही है। समांगी और विषमांगी मिश्रणों में अंतर बताना है हमें, ठीक है। एक तरफ हमने समांगी मिश्रण लिख लिया, एक तरफ लिख लिया विषमांगी मिश्रण। चलो इस अंतर को पढ़ते हैं कि समांगी और विषमांगी मिश्रण में क्या अंतर होता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जब मैं आपको कहता हूं कि जब किसी टॉपिक को आप पढ़ते हो तो तुरंत उदाहरण अपने दिमाग में सेट कर लिया करो। समांगी मिश्रण का मतलब पानी में नमक घोल रखा और विषमांगी मिश्रण का मतलब पानी में रेत घोल रखा, ठीक है। देखो समांगी मिश्रण इधर देखेंगे हम और इधर देखेंगे विषमांगी मिश्रण। समांगी मिश्रण की पहली खासियत, सभी भागों का संगठन समान होता है। समझ रहे? जब आप पानी में नमक घोल दोगे तो ऊपर की तरफ भी वही सांद्रता होगी, नीचे की तरफ भी, तली में भी वही सांद्रता होगी। और विषमांगी मिश्रण में सभी भागों का संगठन असमान होता है, बराबर नहीं होता है। पानी में रेत घोल दोगे तो ऊपर की तरफ तो रेत की सांद्रता कम होगी, नीचे की तरफ ज्यादा होगी, ठीक है। उसके बाद नंबर दो, सभी अवयवों का एक समान वितरण होता है। समांगी मिश्रण में जो अवयव हैं उनका वितरण एक समान होता है। जब पानी में नमक घोल दोगे तो नमक का वितरण यानी नमक नमक समान रूप से बटा होगा पूरे पानी में। ऐसा नहीं कि एक कोने में ज्यादा है और एक कोने में कम है। इसे कहते हैं वितरण माने बटा होना, सभी अवयवों का एक समान वितरण। और इसमें सभी अवयवों का असमान वितरण, इसमें वितरण असमान होता है विषमांगी मिश्रण में। नंबर तीन, अवयवों के कणों का आकार लगभग समान होता है। भाई जो समांगी मिश्रण होता है ना, इसमें जो अवयव हैं उनके कणों का आकार लगभग बराबर होता है, इसलिए सारे अवयव दिखाई नहीं देते। और यहां देखो अवयवों के कणों का आकार असमान होता है। चौथा अंतर, समांगी मिश्रण का उदाहरण है पानी में नमक घोल दो, समांगी मिश्रण बन जाएगा। और इसका उदाहरण है पानी में रेत घोल दो या मिट्टी घोल दो। बताओ कर दोगे क्या इस क्वेश्चन को? कर दोगे ना? नेक्स्ट।
अगला देखो जरा टॉपिक क्या है। अब हमें पढ़ना है विलयन। विलयन को इंग्लिश में हम कहते हैं सॉल्यूशन। और अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को विलयन कहते हैं। समांगी मिश्रण का ही दूसरा नाम विलयन है। तो परिभाषा यही है, दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को विलयन कहते हैं। जैसे जल में नमक मिला दिया, समांगी मिश्रण बना, यह विलयन है एक। ठीक है, अब ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, विलयन के घटक या अवयव। तो ध्यान रखना है कि किसी विलयन में कम से कम दो घटक होते हैं। विलयन में दो घटक होंगे, जैसे पानी और नमक दो घटक हैं। जो ज्यादा मात्रा में होता है ना अवयव या भाग या घटक, उसे तो हम कहते हैं विलायक या सॉल्वेंट, और जो कम मात्रा में होता है उसे हम कहते हैं विलेय या सॉल्यूट। अब बताओ, पानी में नमक घोल रखा, पानी ज्यादा मात्रा में होगा या नमक? आप कहोगे जी पानी होगा ज्यादा मात्रा में। तो सुन लो, किसी भी विलयन में जो भी घटक ज्यादा मात्रा में होता है ना, उसे हम कहते हैं विलायक। विलायक, क्योंकि वो विलय करता है दूसरे को अपने अंदर, घोलता है। ठीक है, और जो कम मात्रा में होता है घटक, जैसे नमक कम मात्रा में है, तो इसे हम कहेंगे विलेय यानी सॉल्यूट, जो घुलने वाला है। जो कम मात्रा में है वो घुलता है, जो ज्यादा मात्रा में है वो घोलता है। जैसे मान लो पचास बच्चे कक्षा नौ के बैठे हुए हैं अपनी कक्षा में और पढ़ रहे हैं, और वहां चार बच्चे आगे कक्षा दस के, तो कम कौन है? दसवीं वाले। तो दसवीं वालों को वही पढ़ना पड़ेगा जो नौवीं वाले पढ़ना चाहते हैं। समझ रहे हैं ना आप? यदि आपके इस वीडियो लेक्चर में आप सब देख रहे हो वीडियो, ठीक है, आप कौन सी क्लास में हो? नाइन्थ में। यदि कोई बारहवीं का बच्चा इस वीडियो में घुसेगा ना, तो उसे नौवीं का ही तो देखना पड़ेगा, या वो वीडियो में घुस के यूं कहेगा जी बारहवीं का पढ़ाओ, नहीं कहेगा, उसे इसे ही पढ़ना पड़ेगा। तो जो ज्यादा मात्रा में होता है, कम मात्रा वाले को उसके अनुसार ढलना पड़ता है। ठीक है, तो यहाँ ध्यान रखना है। वैसे तो बहुत सारी डेफिनेशंस हैं, पर हम नाइन्थ लेवल पे इतनी बात करेंगे कि किसी विलयन में कम से कम दो घटक होते हैं। पहला तो होता है विलायक या सॉल्वेंट। विलायक या सॉल्वेंट क्या होता है? जो अधिक मात्रा में होता है। जैसे यहाँ पानी अधिक मात्रा में है, जल अधिक मात्रा में है, तो विलायक होगा। नंबर दो, विलेय या सॉल्यूट, जो घटक कम मात्रा में होता है। जो कम मात्रा में होगा, जैसे नमक कम मात्रा में है इसमें, उसे हम कहेंगे विलेय। जो ज्यादा मात्रा में होगा, जैसे जल ज्यादा मात्रा में है, तो इसे हम कहेंगे विलायक। क्या कहेंगे? विलायक। ठीक है बेटे, चलो अगली बात कर रहे हैं।
अब हमें पढ़ना है अवयवों की भौतिक अवस्था के आधार पर विलयनों के प्रकार। अवयवों की भौतिक अवस्था के आधार पर विलयनों के प्रकार। तो आपको ध्यान रखना है कि विलयन कितने प्रकार के होते हैं, नौ प्रकार के। अब यहाँ गरारी जाम होगी होगी कुछ बच्चों की, सर नौ प्रकार के विलयन कहाँ से आ गए? मैं आपको बताऊंगा कहाँ से आए। देखो ध्यान से समझना आप कि विलयन नौ प्रकार के मैं किस आधार पर बता रहा हूं आपको। नौ प्रकार के विलयन। हमने क्या काम करा, इधर तो लिखा विलय यानी जिसे घोलना है, और इधर लिखा विलायक यानी जिसमें घोलना है। आपको पता है पदार्थ की मुख्य रूप से तीन अवस्थाएं हैं, ठोस, द्रव और गैस। और इधर भी हमने तीन अवस्थाएं ले ली, ठोस, द्रव और गैस। यदि आप ठोस को ठोस में घोलते हो, आपने ठोस को ठोस में घोल दिया तो यह भी तो एक विलयन बनेगा। और यदि इसी ठोस को आप द्रव में घोल दो तो यह भी तो एक विलयन बनेगा। और इसी ठोस को आप यदि गैस में घोल दो तो यह भी तो एक विलयन बन जाएगा। तो तीन विलयन तो यही बन गए तीन तरह के, जब ठोस को तीन अलग अलग प्रकार के पदार्थों में घोल रहे हैं। तो इसी तरीके से मुझे एक बात बताओ, यदि आप द्रव को यहाँ घोल दोगे ठोस में, द्रव को द्रव में घोल दोगे या द्रव को गैस में घोल दोगे तो तीन प्रकार के विलयन या नहीं बन गए? बन नहीं गए तीन प्रकार के। और यदि मैं कहूँ कि गैस को ठोस में घोल दो या गैस को द्रव में घोल दो और गैस को गैस में घोल दो, तीन तीन प्रकार के ये बन गए। तो तीन प्रकार के विलयन तो इसे घोलने पर बने, तीन प्रकार के विलयन इसे घोलने पर बने, और तीन प्रकार के विलयन गैस को घोलने पर बने, और तीन तिया कितने हो गए? नौ। तो नौ तरह के विलयन इसलिए होते हैं। तो यदि कोई पूछता है कितने प्रकार के विलयन होते हैं तो आपको बताना है नौ प्रकार के विलयन होते हैं। ठीक है, अब वे नौ प्रकार कैसे होंगे? सबसे पहले हम क्या करेंगे, ठोस को ठोस में घोल देंगे, फिर ठोस को द्रव में घोल देंगे, फिर ठोस को गैस में। ठोस को तीनों में घोल लो, द्रव को तीनों में घोल लो, गैस को तीनों में घोल लो। चलो घोल रहे नौ प्रकार के विलयनों का ब्यौरा नोट कर रहे, समझ रहे। देखो पहला जो विलयन होता है उसे हम कहते हैं ठोस का ठोस में विलयन। ठोस को ठोस में घोल रहे हम, जैसे पीतल है, पीतल में क्या होता है, जिंक और कॉपर का मिश्रण होता है, जस्ते का और तांबे का। तो इसमें ठोस ठोस में ही तो घुला होता है, ठोस ठोस में घुला होता है। ठीक है, दूसरे प्रकार का होता है ठोस का द्रव में विलयन। अब ठोस को द्रव में घोल रखा, जैसे ठोस है नमक और किसमें घोल रखा, द्रव पानी में, तो यह भी विलयन बन गया। ये सारे समांगी मिश्रण है, ध्यान रखना, दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को ही तो विलयन कहते हैं। तो दूसरे प्रकार का विलयन ये हुआ, पहला तो ठोस को ठोस में घोल रखा, फिर ठोस का द्रव में घोल दिया, तीसरा ठोस को किसमें घोलना है, गैस में। तो ठोस का गैस में विलयन, जैसे धुआं।
धुएं में बताओ ठोस कार्बन के कण नहीं होते क्या? और वे किसमें घुले होते हैं? वायु में। और वायु एक गैस है, इसीलिए तो हमने एग्जाम्पल लिया ठोस का गैस में विलयन। उसके बाद चौथा, ठोस को तो घोल दिया तीनों में, अब द्रव को घोल दो। द्रव का ठोस में विलयन, जैसे जेली। जेली पनीर जेली है और मक्खन भी जेली है। और जो बच्चे फ्रूट जेली खाते हैं, मार्केट से मिलती है बेकरी की दुकान से जेली, फ्रूट वाली जेली, वो तो जेली है ही। तो जेली में क्या होता है, द्रव घुला होता है ठोस के अंदर, ठीक है। नंबर पांच, द्रव को ठोस में घोल दिया, द्रव का द्रव में विलयन, जैसे मदिरा। मदिरा तो पता है, अल्कोहल। मदिरा माने अल्कोहल माने आपने द्रव को द्रव में घोल रखा, जैसे आपके पास अल्कोहल है। अल्कोहल मदिरा कहते हैं शराब को, अल्कोहल है और अल्कोहल को आपने पानी में घोल रखा है, ठीक है। जो गंदे लोग हैं वो क्या करते हैं, अल्कोहल यानी शराब को पानी में घोलते हैं। तो मदिरा क्या है, द्रव का द्रव में विलयन है, ठीक है। नंबर छह, भाई द्रव को ठोस में घोल दिया, द्रव को द्रव में, द्रव को किसमें घोलना है, गैस में। द्रव का गैस में विलयन, जैसे वायु में जलवाष्प। जलवाष्प क्या है, द्रव है, और वायु क्या है, गैस। द्रव को भी तीनों में घोल दिया, अब तीनों में किसे घोलना है, गैस को। गैस का ठोस में विलयन ऐसा होता है जैसे हाइड्रोजन गैस पैलेडियम धातु में घुली हुई है, ये घुल जाती है। और नंबर गैस को ठोस में घोल दिया, नंबर आठ पर हम गैस को किसमें घोल देंगे, द्रव में। गैस का द्रव में विलयन, जैसे सोडा वाटर, कोल्ड ड्रिंक कह दो, कोल्ड ड्रिंक। गैस होती है इसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस, और घुली होती है पानी में। तो बताओ गैस का द्रव में विलयन नहीं है क्या, कोल्ड ड्रिंक या सोडा वाटर? नंबर नौ, गैस का गैस में विलयन, जैसे वायु। वायु में तो नाइट्रोजन गैस है सबसे ज़्यादा मात्रा में, और ऑक्सीजन है, और कार्बन डाइऑक्साइड है, और आर्गन है, बहुत सारी गैसें हैं, ठीक है बेटे। समझ में आ गया नौ प्रकार के विलयन किस तरह होते हैं, जल्दी से, ठीक है, आगे चलें। देखो अब आपको पता चल गया सारी बात कि हाँ भाई विलयन नौ प्रकार के कैसे हुए, याद करने का तरीका बहुत आसान है। अब आते हैं हम अगले टॉपिक पर। अगला टॉपिक है तनु विलयन या डाइल्यूट सॉल्यूशन। डाइल्यूट सॉल्यूशन पता है तनु विलयन किसे कहते हैं? आपको पता है ना, विलयन में दो घटक होते हैं, एक तो होता है विलायक। विलायक किसे कहते हैं बताओ? विलायक वो घटक होता है जो अधिक मात्रा में है। और विलेय किसे कहते हैं? विलेय, विलेय वो घटक होता है जो कम मात्रा में होता है, ठीक है। जैसे पानी में नमक घोल दिया तो पानी तो विलायक होगा, नमक क्या होगा, विलेय। हमें सीखना है तनु विलयन या डाइल्यूट सॉल्यूशन। भाई तनु विलयन वो होता है जिसमें विलेय की मात्रा कम हो। किसकी मात्रा कम हो? विलेय की। यदि कम विलेय घुला हुआ तो तनु विलयन होगा, और यदि ज्यादा घोल दिया आपने तो बन जाएगा सांद्र विलयन। तो यहां लिखा हुआ है जिस विलयन में विलेय की मात्रा बहुत कम होती है उसे तनु विलयन कहते हैं, और तनु विलयन का बड़ा भाई है सांद्र विलयन या कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन। इसमें क्या होगा, जिस विलयन में विलेय की मात्रा अधिक होती है, जिस विलयन में विलेय की मात्रा क्या होती है, अधिक। यहां एक बात समझनी है आपको, बात यह समझनी है कि ये जो तनु विलयन और सांद्र विलयन जो हम टर्म पढ़ रहे हैं ना शब्द, ये कंपैरेटिव टर्म है, तुलनात्मक शब्द हैं एक दूसरे के। मतलब आपके पास मान लो एक बर्तन है और इस बर्तन में पानी भर दिया और मैंने इसमें जो है एक चम्मच, एक चम्मच नमक घोल दिया, एक चम्मच नमक घोल दिया इसमें, ये लिख दिया एक चम्मच क्या है नमक, NaCl। और मैंने आपसे पूछ लिया कि बताओ तनु विलयन है या सांद्र विलयन, तो कुछ बच्चे कहेंगे जी एक गिलास पानी में एक चम्मच ही घोलना आपने, सिर्फ तनु विलयन होगा। और कुछ बच्चे कहेंगे जी बताओ एक गिलास पानी में एक भरा भराया चम्मच घोल दिया आपने, सांद्र विलयन होगा। तो क्या सारे बच्चे एक जैसा जवाब देंगे? नहीं, कुछ तो, कुछ को तो नमक लगेगा कम या एक चम्मच, और कुछ को लगेगा ज़्यादा। तो जिन्हें कम लगेगा मैं तो इसे तनु विलयन बोल रहे होंगे, और जिसे ज़्यादा लगेगा मैं बोल रहे होंगे इसे सांद्र विलयन। पर सारे बच्चों का एक जैसा जवाब नहीं आएगा, इसका मतलब कंफ्यूजन है। जब आपके पास एक गिलास में पानी है उसमें एक चम्मच नमक घोल दिया तो मैं भी सही जवाब नहीं दे सकता कि यह तनु विलयन है या सांद्र विलयन, क्योंकि तनु और सांद्र जो है वे तुलनात्मक शब्द हैं, कंपैरेटिव टर्म्स हैं। देखो अभी आप सही जवाब दोगे। देखो हमारे पास एक गिलास में पानी है और एक दूसरे गिलास में पानी है, इसमें भी हमने इतना ही पानी लिया, इसमें भी इतना ही, इसमें हमने एक चम्मच नमक घोल दिया, इसमें दो चम्मच नमक घोल दिया, इसका नाम रख दिया हमने ए और इसका नाम रख दिया हमने बी। अब मैं आपसे पूछ रहा कि बताओ ए और बी में कौन सा तनु विलयन है, तो आप एकदम जवाब दे दोगे, दे दोगे ना जवाब एकदम। क्या कहोगे आप? कहोगे जी ए तो है हल्का घोल यानी तनु विलयन और बी है गाढ़ा घोल यानी सांद्र विलयन। अब आपने इन दोनों की आपस में तुलना करी ना, जब ही तो जवाब दे दिया। याद रखोगे इस चीज को। यदि जैसे आप छोटी क्लास में थे तो आपके टीचर आपको एक बात समझाते थे कि हमने जो एक रेखा खींच दी, बताओ ये रेखा छोटी है या बड़ी है, तो कुछ बच्चे छोटी कह रहे, कुछ बड़ी कह रहे, सब सबका एक जैसा जवाब ही नहीं आ रहा है। अब टीचर ने कहा कि रेखा की लंबाई जब आप नाप रहे तो वो उसकी तुलना करोगे जब ही तो छोटी बड़ी का पता चलेगा, ठीक है। अब टीचर ने इसके बराबर में एक रेखा खींच दी, पहली रेखा का नाम ए है, दूसरी रेखा जो खींची वो बी। अब उन्होंने पूछा कि बताओ रेखा ए छोटी है या बड़ी है। अब सारे बच्चों ने सही जवाब दे दिया। बच्चों ने कहा जी रेखा ए छोटी है क्योंकि उसके साथ में एक बड़ी रेखा बनी हुई है। तो बिल्कुल same process takes place with dilute solution and concentrated solution. मतलब डाइल्यूट सॉल्यूशन, तनु विलयन और सांद्र विलयन, आप अकेले विलयन को बता नहीं सकते कि वो तनु है या सांद्र है। दो विलयन बराबर बराबर में रख दो और उसमें विलेय की मात्रा बता दो कितनी है दोनों में, तब आप बता दोगे कि कौन सा तनु है कौन सा सांद्र है। सारे बच्चे सही जवाब दे देंगे। ठीक है बेटे, अब अगली बात करते हैं, चलो विलयन के गुण की। विलयन के कौन कौन से गुण होते हैं विलयन में, ठीक है। नंबर एक, पहला गुण, विलयन एक समांगी मिश्रण होता है। बिल्कुल, समांगी मिश्रण का ही तो दूसरा नाम विलयन है भाई। नंबर दो, किसी विलयन में से विलेय के कण छानकर या शांत छोड़ने पर अलग नहीं होते हैं। भाई आप, आपने पानी में नमक घोल दिया, समांगी मिश्रण बन गया यानी विलयन बन गया। अब मैं यूँ कह रहा नमक को अलग कर दो छान के, छान के अलग हो जाएगा नमक, नहीं होने का, क्योंकि नमक के कणों का आकार पानी के कणों के आकार के लगभग बराबर है घुलने के बाद। और ना ही ऐसा होने का, शांत रखने का मतलब पता समझ रहे हो आप, शांत छोड़ने का मतलब जैसे पानी में रेत घोल के उसे शांत रख दिया गया तो रेत नीचे बैठ गया था ना, सेडिमेंटेशन हो गया था, तल छटीकरण। इस तरह का नमक भी नीचे बैठ जाएगा, नहीं बैठने का नहीं नीचे नमक, समझ रहे हैं ना बात। उसके बाद आ जाओ, इसमें लिखा हुआ था किसी विलयन में से विलेय के कण छान कर या शांत छोड़ने पर अलग नहीं होते। नंबर तीन, विलयन के कण एक नैनोमीटर से भी छोटे होते हैं, एक नैनोमीटर से भी छोटे, इसलिए उन्हें आँखों से नहीं देखा जा सकता है। विलयन के कणों को आप आँखों से नहीं दे सकते, नमक घुलने के बाद दिखाई नहीं देने का, चीनी पानी में घुलने के बाद दिखाई नहीं देने की, हवा में आपको सारी गैसें दिखाई नहीं देने की, क्योंकि विलयन के जो कण हैं, विलयन में जो विलेय के कण हैं, जो चीज आपने घोल दी, उनका साइज एक नैनोमीटर से छोटा हो जाता है। मतलब दस की घात माइनस एक नैनोमीटर तो पता है आपको, नैनो का मतलब दस की घात माइनस नौ, मतलब दस की घात माइनस सात से छोटा ही छोटा होता है। नंबर आठ, सॉरी नंबर चार, चौथा गुण विलयन का, विलयन में प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होता है। मतलब जब विलयन के अंदर से प्रकाश गुजरता है ना, तो विलयन के कण ज्यादा छोटे छोटे हैं, तो वे प्रकाश की किरणों को बिखेर नहीं सकते, यानी प्रकीर्णन नहीं होता। तो यहां लिखा हुआ है कि विलयन में प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होता है। प्रकीर्णन कहते हैं बिखरने को, क्योंकि विलयन के कणों का आकार बहुत छोटा होता है, इसलिए विलयन में प्रकाश का मार्ग दिखाई नहीं देता है। जब कोई प्रकाश विलयन से होकर जाता है तो वो दिखाई नहीं देता उसका रास्ता, प्रकाश का प्रकाश का रास्ता विलयन में से कभी नहीं दिखाई देता है। भाई प्रकाश सूर्य से लेके पृथ्वी तक आ रहा तो हवा में से तो होके ही आ रहा वो वायुमंडल से, और वायुमंडल क्या है, एक विलयन ही तो है, तो दिखाई दे रहा कहीं रास्ता, दिखाई नहीं देता कि यहाँ से आ रहा है यहाँ से।
वो जब दिखाई देता है जब हवा में धूल के कण हो। आपकी मम्मी कमरे में झाड़ू लगा रही और कमरे में कहीं कोने में एक झरोके से प्रकाश आ रहा और मम्मी ने लगाई झाड़ू, तो जब झाड़ू लगाई तो हवा में डस्ट के पार्टिकल फैल जाएंगे ना बहुत सारे, और डस्ट के पार्टिकल हवा में फैल जाएंगे तो वो अब हमारी हवा विलयन नहीं रही, वो तो विषमांगी मिश्रण बन गया अब। और उसमें दिखाई देगा रास्ता, ये आ रहा प्रकाश का रास्ता, रास्ता रोशनी इधर को आ रही देखो, और सर कह रहे थे दिखाई नहीं देने का, वो इसलिए दिखाई दे रहा क्योंकि मम्मी झाड़ू मार रही कमरे में, इसलिए आपके कमरे में डस्ट है। और जब डस्ट के पार्टिकल हवा में घुल गए तो वो विलयन थोड़ा ही बचा, समांगी मिश्रण थोड़ा ही है वो, अब तो वो हवा आपकी विषमांगी मिश्रण बन गई, जैसे हवा में धुआं। ठीक है, पता चल गए। ये हमने चार गुण पढ़े हैं विलयन के, चारों बहुत काम के थे। अब आगे चलते हैं, अब हमें पढ़ना है संतृप्त विलयन या सैचुरेटेड सॉल्यूशन। क्या होता है संतृप्त विलयन? देखो मैं बता रहा हूं। मान लो हमारे पास एक बर्तन है इस तरह का, और इस बर्तन में हमने यहाँ तक पानी भर रखा, और मैं आपको कह रहा कि चलो इसमें नमक की एक एक चम्मच घोलते रहो, ताप नहीं बदलना है। आपने एक चम्मच नमक घोल दिया, दो चम्मच, तीन चम्मच, चार चम्मच, पांच चम्मच, छह चम्मच, घुलते जा रहे, घुलते जा रहे, घुलते जा रहे। एक समय ऐसा आएगा जैसे मान लो आपने दसवीं चम्मच इसमें डाल ली और घोलने की कोशिश कर रहे, घुल ही नहीं रहा, वो नमक नीचे बैठना शुरू हो गया, यहाँ नीचे बैठना शुरू हो गया नमक। तो इसका मतलब यह है कि पानी में जितनी क्षमता थी नमक को घोलने की उसने घोल लिया, उससे ज्यादा नमक को घोल नहीं सकता, नीचे ही बैठेगा वो। तो इस समय जो हमें विलयन यहाँ प्राप्त हुआ है ना, ऊपर नीचे बैठे हुए को तो छोड़ दो, ऊपर से निथार के अलग निकाल लो, वो संतृप्त विलयन है। यानी संतृप्त विलयन वो विलयन होता है जिसमें विलेय की मात्रा अधिकतम हो या जिसमें और अधिक मात्रा में विलेय ना घोला जा सके, जितना घुलना था घुल गया बस, वो संतृप्त है। संतृप्त माने पूरा भरा हुआ। जैसे मैं खाना खाने के लिए बैठा और मैंने एक पूरी, दो पूरी, पूरी कचौरी जो भी कहते हो आप, बीस पूरियां खा ली, और बीस पूरियां खाने के बाद जब इक्कीसवीं पूरी खाने का नंबर आया तो मैं कह रहा कि नहीं नहीं मैं नहीं लेने का और, मैं संतृप्त हो चुका हूँ, यानी मैं गले तक पूरा भर चुका हूँ और नहीं खा सकता हूँ। ठीक है, तो इसी तरह ये जो विलायक है ना, जो पानी है हमारा, पानी को ही तो आप विलायक कहते हो, विलायक में कुछ ना कुछ क्षमता ही तो होगी अपने अंदर विलेय को घोलने की। ऐसा तो होने का नहीं कि एक गिलास पानी में सारी दुनिया का नमक ही घुल जाएगा, कभी ना कभी तो उसकी कैपेसिटी फुल हो ही जाएगी। और जब उसकी कैपेसिटी फुल हो जाएगी ना, उस समय मैं कहूंगा कि अब विलायक में विलेय की मात्रा अधिकतम है। तो ऐसा विलयन जिसमें विलेय की अधिकतम मात्रा उपस्थित होती है या जिसमें और अधिक विलेय को ना घोला जा सके, उसे हम कहते हैं संतृप्त विलयन। तो यहां लिखा हुआ है जिस विलयन में विलेय अधिकतम मात्रा में उपस्थित होता है उसे संतृप्त विलयन कहते हैं। ठीक है, उसके बाद है घुलनशीलता या सॉल्युबिलिटी। क्या है घुलनशीलता या सॉल्युबिलिटी? भाई आपके पास कोई भी संतृप्त विलयन है तो संतृप्त विलयन में जो विलेय की मात्रा है अधिकतम ही तो होगी वो, उसे ही घुलनशीलता कहेंगे। तो स्थिर ताप पर संतृप्त विलयन में विलेय जितनी मात्रा में उपस्थित होता है उसे घुलनशीलता या विलेयता या सॉल्युबिलिटी कहते हैं। ठीक है बेटे, चलो आगे चल रहे। अब यह अगला हेडिंग तो आपके समझ में आ गया होगा। यह हेडिंग क्या है? असंतृप्त विलयन या अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन। तो असंतृप्त विलयन वो है जिसका पेट भरा ही नहीं है अभी तक, यानी उसमें विलेय की मात्रा संतृप्त विलयन से कुछ कम है। तो यहां लिखा हुआ है इस विलयन में विलेय की मात्रा संतृप्त विलयन से कम होती है। किससे कम होती है? संतृप्त विलयन से। अगली चीज देखो, इसके ऊपर क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, द्रव्यमान प्रतिशत क्या होता है? द्रव्यमान प्रतिशत, ये फार्मूला ध्यान रखना है। द्रव्यमान प्रतिशत जब भी निकालना है, विलेय का द्रव्यमान तो लिखना है ऊपर और बटे में लिखना है विलयन का द्रव्यमान और गुणा कर देनी है सौ से। विलेय जिसे आपने घोल रखा है, विलयन टोटल, टोटल का मतलब विलेय और विलायक जब आपस में मिल जाएंगे, नमक और पानी, तो विलयन बन जाएगा। तो द्रव्यमान प्रतिशत का क्वेश्चन आता है पेपर में, देखो कैसा, इस क्वेश्चन को देखो, ऐसा न्यूमेरिकल आता है एग्जाम में। ये न्यूमेरिकल देखो, ये लिखा हुआ है एक विलयन के 400 ग्राम विलायक जल में, यानी 400 ग्राम तो पानी है, 50 ग्राम साधारण नमक विलेय है। 400 ग्राम पानी में 50 ग्राम नमक घोल दिया इन्होंने। विलयन की सांद्रता का परिकलन करो, हमें सांद्रता बतानी है। तो यहां से हम सॉल्व कर रहे हैं, आप ध्यान से समझना। देखो विलेय है हमारे पास, नमक है हमारे पास 50 ग्राम, ठीक है, और विलायक का मतलब पानी है हमारे पास 400 ग्राम, दोनों के मिलने से विलयन बना। तो विलयन कितने ग्राम हो जाएगा? साढ़े चार सौ ग्राम। 400 ग्राम तो पानी है, 50 ग्राम हमारे पास नमक है, साढ़े चार सौ ग्राम है। विलेय का द्रव्यमान 50 ग्राम और विलयन का द्रव्यमान 450 ग्राम। हमें निकालना है द्रव्यमान प्रतिशत। फार्मूला लगाया द्रव्यमान प्रतिशत का। विलेय का, विलेय का द्रव्यमान ऊपर लिखा और विलयन का नीचे लिखा और गुणा कर दी 100 से। विलेय कितना था? 50 ग्राम लिख दिया ऊपर। विलयन कितना था? साढ़े चार सौ ग्राम लिख दिया नीचे, गुणा 100। जीरो से जीरो मार दिया, पाँच नम पैंतालीस, ऊपर 100 बचा नीचे 9, तो सौ बटे नौ जब डिवाइड करोगे ग्यारह दशमलव एक प्रतिशत आंसर आ गया हमारा। ठीक है ना। चलो आगे चल रहे।
देखो बेटे, यहाँ बहुत बढ़िया पॉइंट लिखा हुआ है ये नोट में, देखो ये लिखा हुआ है मिश्र धातुएं भी धातुओं का समांगी मिश्रण होती हैं। तो मिश्र धातुएं भी क्या हैं? समांगी मिश्रण है, ध्यान रखना। मिश्र धातुएं भी क्या हैं? विलयन है, ध्यान रखना। रखोगे ध्यान? चलो आगे चलते हैं अगले टॉपिक पर। अब हमें सीखना है विषमांगी घोल या मिश्रण के प्रकार। विषमांगी घोल या विषमांगी मिश्रण के प्रकार दो प्रकार का होता है बेटे, दो प्रकार का। एक तो होता है विषमांगी मिश्रण जिसे हम कहते हैं निलंबन, इंग्लिश में सस्पेंशन कहते हैं इसे, सस्पेंशन। और एक विषमांगी मिश्रण जो दूसरा प्रकार है उसे कहते हैं कोलाइडल या कोलाइडी विलयन या कोलाइड, कुछ भी कह दो आप। ये जो कोला शब्द है, थॉमस ग्राहम ने इसे बताया। कोला का मतलब था, कोला एक ग्रीक भाषा शब्द है, कोला का मतलब होता है गोंद, चिपचिपा पदार्थ, ठीक है। क्लास ट्वेल्थ में इस चीज को डिटेल में पढ़ोगे आप बहुत ज्यादा, यहाँ तो मैं बिल्कुल नाइन्थ के लेवल पे ही लेके चलूंगा आपको। तो आपको पता चल गया कि विषमांगी घोल या विषमांगी मिश्रण कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के, एक तो निलंबन, एक तो कोलाइड या कोलाइडल कह दो। तो पहले निलंबन के बारे में पढ़ रहे, चलो निलंबन के बारे में पढ़ रहे हैं। निलंबन, निलंबन पता क्या है? निलंबन ये है कि आपने एक ऐसा मिश्रण तैयार करा कि उस मिश्रण में जो विलायक है यानी पानी, उसके कणों का आकार तो 10 की घात माइनस आठ सेंटीमीटर है, और जिस पदार्थ को आपने घोल दिया, जैसे रेत को घोल दिया, उसके कणों का आकार 10 की घात माइनस चार सेंटीमीटर से बड़ा है। तो आप लिखोगे यह एक ऐसा विषमांगी मिश्रण होता है, कौन? निलंबन, जिसमें विलायक के कणों का आकार, विलायक जैसे पानी है, विलायक के कणों का आकार तो उतना ही है जितना होगा, ये नहीं बदलता कभी भी, 10 की घात माइनस आठ सेंटीमीटर, जबकि जबकि घोले गए पदार्थ के कणों का आकार 10 की घात माइनस चार सेंटीमीटर से अधिक होता है। ऐसा पता कब होगा? जैसे रेत घोल दोगे पानी में, रेत जो है पानी में जब आप घोल रहे, विषमांगी मिश्रण है, पर विषमांगी मिश्रण में भी वो निलंबन है। उसका नाम निलंबन इसलिए है क्योंकि वो निलंबित हो जाता है, घुलने के बाद निलंबित होने माने नीचे बैठ जाना तली में, इसे कहते हैं निलंबित होना या सस्पेंड होना, ठीक है। इसीलिए तो उसका नाम निलंबन या सस्पेंशन है, जब पानी में रेत घोल दोगे आप। जैसे उदाहरण है, पानी में मिट्टी घोल दी या पानी में रेत घोल दिया, तो ये दोनों उदाहरण किसके हैं? निलंबन के ही हैं। निलंबन में सिर्फ इतनी बात ध्यान रखनी है कि जो पदार्थ आपने घोल दिया उसके कणों का आकार 10 की घात माइनस चार सेंटीमीटर से क्या होता है? बड़ा होता है, ठीक है। दूसरे तरह का जो विषमांगी मिश्रण है उसे हम कहते हैं कोलाइड। पर कोलाइड को पढ़ने से पहले हम पढ़ेंगे निलंबन के गुण। निलंबन जब भी आपके यहाँ, आपके सामने जब भी निलंबन आता है ना बेटे, अपने दिमाग में एग्जाम्पल घुसा दिया करो सीधा कि पानी में रेत घोल रखा, बस वो निलंबन है। अब सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। पानी में क्या घोल रखा, रेत या मिट्टी। नंबर एक, निलंबन का पहला गुण, यह विषमांगी मिश्रण होता है, ये तो बात है ही। नंबर दो, ये कण नग्न आंखों से देखे जा सकते हैं। निलंबन के कणों को आप आंखों से देख सकते हो बिना सूक्ष्मदर्शी के, यानी जब पानी में रेत घोल दिया तो रेत के कण आपको अलग दिखाई देंगे। नंबर तीन, शांत घोल में इसके कण निलंबित हो जाते हैं। यदि पानी में रेत घोल दिया और उसे शांति से रख दिया तो रेत के कण तो नीचे बैठ ही जाएंगे, इसे कहते हैं निलंबित होना, नीचे बैठने को। और यदि आप शांत नहीं छोड़ते फिर तो वे घुले ही रहेंगे, जबरदस्ती घोल रखे आपने उसे, रखो तो सही, नीचे बैठ जाएंगे सारे पार्टिकल्स, निलंबित हो जाएंगे। नंबर चार, निलंबन के कणों को छान कर अलग किया जा सकता है, बिल्कुल किया जा सकता है क्योंकि कणों का आकार बड़ा है ना। नंबर पांच, निलंबन के कण प्रकाश की किरणों का प्रकीर्णन करते हैं, इसलिए करते हैं क्योंकि वे बड़े हैं साइज में। मान लो आपने रेत घोल रखी कहीं पानी में और उसमें से आप लेजर लाइट मार रहे तो लेजर लाइट के चलने का रास्ता नजर आएगा आपको, क्योंकि निलंबन के कण जो हैं उनका साइज दस की घात माइनस चार सेंटीमीटर से बड़ा है। और जब इतने बड़े पार्टिकल होते हैं तो उनके ऊपर जो प्रकाश की किरणें टकराती है ना, वे चारों तरफ को बिखर जाती हैं, प्रकीर्णन हो जाता है। तो इसलिए प्रकाश के चलने का मार्ग दिखाई देता है निलंबन में। जब आपकी मम्मी कमरे में झाड़ू लगाती है ना, और कमरे में किसी खिड़की से या झरोके से या रोशनदान से रोशनी आती है, सूर्य का प्रकाश, धूप, और उसका रास्ता आपको दिखाई देता है, तो उस रास्ते में जो पार्टिकल डस्ट के घूम रहे ना, वे हवा में निलंबन ही बना रहे। जब तक झाड़ू लगाएगी जब तक तो घूमते रहेंगे वे वहां, और जब मम्मी चली जाएगी कमरे से बाहर, यानी कोई डिस्टरबेंस कमरे में नहीं होने का, तो बताओ वो सारी डस्ट नीचे नहीं बैठ जाएगी क्या? आप नोट करते होंगे कि झाड़ू लगने के बाद जो घर में कमरे में सामान रखा हुआ होता है उसके ऊपर बैठ जाती है सारी डस्ट, यानी वो निलंबित होगी। तो यहाँ लिखा हुआ है कि निलंबन के कण प्रकाश की किरणों का प्रकीर्णन करते हैं, जिसके, जिससे, जिसके इनमें होकर जाने वाले प्रकाश का मार्ग दिखता है। ठीक है, जिससे, यहां से आना चाहिए था, सही कर लेना लैंग्वेज को। ठीक है, तो ये हो गए बेटे निलंबन के गुण। अब हम सीखेंगे, ये चीज बहुत काम की है, इसे ध्यान से समझ लेना बस आप, जो अब हम सीख रहे हैं। क्या है हेडिंग बताओ, ये बहुत काम की चीज है। कोलाइडल, कोलाइडल कह दो या कोलाइडी अवस्था कह दो या कोलाइडी निकाय कह दो या कोलाइडी विलयन कह दो, ये सारी बातों का एक ही मतलब है, सारे पर्यायवाची हैं एक दूसरे के।
यह एक ऐसा विषमांगी घोल या मिश्रण होता है जिसमें विलायक यानी जल के कणों का आकार 10 की घात माइनस आठ सेंटीमीटर, ये तो इतना ही रहेगा हमेशा, जबकि घोल, घोले गए पदार्थ के कणों का आकार 10 की घात 10 की घात माइनस चार से 10 की घात माइनस सात सेंटीमीटर तक होता है। इसे कहते हैं कोलाइडी विलयन। जैसे पानी में गोंद घोलते हैं ना तो कोलाइडी विलयन बनता है, पानी में स्टार्च घोलते हैं कोलाइडी विलयन बनता है। स्टार्च का मतलब समझते हो? स्टार्च मंड। आपकी मम्मी जब खुले बर्तन में चावल बनाती है ना भिगोने में, तो उसमें से चावलों में से पानी निकलता है सफ़ेद रंग का, उसे कहते हैं मंड या स्टार्च। हालाँकि हमने उसका नाम बिगाड़ दिया, कुछ भारत के कुछ क्षेत्रों में उसे मंड ना कहकर मांड कहते हैं, ठीक है, वो स्टार्च है। आपने क्लास सिक्स सेवन्थ एट्थ में प्रैक्टिकल करा होगा केमिस्ट्री में, स्टार्च का टेस्ट करा होगा आपने, ठीक है। तो समझ गए ना स्टार्च का मतलब क्या है। अब आप जब पानी में स्टार्च घोल दोगे तो वो भी एक क्या बनेगा, कोलाइडी विलयन। और पानी में जिलेटिन घोल दोगे, जिलेटिन भी गोंद जैसा चिपचिपा पदार्थ होता है, तो भी कोलाइडी विलयन बनेगा। पानी में एल्ब्यूमिन घोल दोगे तो भी कोलाइडी विलयन बनेगा। बेंजीन में नमक घोल दोगे तो भी कोलाइडी विलयन बनेगा। तो ये कोलाइडी विलयन के बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। अब यहाँ तीन चीज हमारे सामने आई, उन्हें तीनों को मैं स्पष्ट कर दूँगा आपको, जिससे कोई कंफ्यूजन ना रहे। देखो अब सारी चीज स्पष्ट हो जाएगी, ये जितना भी मैंने पढ़ाया अब तक वो सारा क्लियर हो जाएगा, ध्यान से समझना। यहाँ एक हेडिंग लिखी हुई है नोट, और ये जो नोट लिखा हुआ है बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इसलिए ध्यान से समझना बिल्कुल। तीन बर्तन ले रखे हैं हमने, पहला, दूसरा, तीसरा। इन तीनों बर्तनों में हमने पानी ले रखा है बराबर मात्रा में, और पानी में हमने क्या काम कर रखा है, यहाँ तो पानी में घोल रखा नमक, यहाँ तो पानी में क्या घोल रखा है नमक, NaCl, सोडियम क्लोराइड। यहाँ पानी में घोल रखा है हमने गोंद, क्या घोल रखा है गोंद, और यहाँ पानी में घोल रखा है हमने रेत। अब ये तीन तरह के मिश्रण बने, इनमें से ये तो है समांगी मिश्रण और ये दोनों है विषमांगी मिश्रण। कैसे हैं विषमांगी मिश्रण? इनके अंदर पता क्या अंतर है, इसमें विलायक तो पानी है, पानी विलायक के कणों का आकार तो यहाँ भी 10 की घात माइनस आठ सेंटीमीटर है, और यहाँ भी 10 की घात माइनस आठ सेंटीमीटर, और यहाँ भी 10 की घात माइनस आठ सेंटीमीटर। विलायक के कणों का आकार तो बराबर है, पर जो घुला पदार्थ है उसका आकार, डी माने है डायामीटर यानी व्यास। यदि ये पार्टिकल है ना, ये पार्टिकल है, तो हम इस साइज को देख रहे हैं, यहाँ से यहाँ तक के व्यास को देख रहे हैं हम। कभी आप सोचो त्रिज्या।
तो जो घुला पदार्थ है, हमने देखा विलायक के कणों का आकार तो बराबर ही था तीनों में, पर जो घुला पदार्थ है, जो पदार्थ आपने घोल दिया, उसके कणों का आकार यदि 10 की घात, ये ये छोटा है का निशान है, यानी उन कणों का व्यास, उन कणों का साइज छोटा, छोटे की तरफ एक लड्डू, बड़े की तरफ दो लड्डू। यदि घोले गए पदार्थ जैसे यहाँ नमक के कणों का आकार 10 की घात माइनस सात सेंटीमीटर से छोटा है ना, तो इस तरीके से जो विलयन हमें प्राप्त होता है उसे हम वास्तविक विलयन कहते हैं। क्या कहते हैं? वास्तविक विलयन। मतलब वास्तविक विलयन वो विलयन होता है जिसमें विलायक के कणों का आकार तो 10 की घात माइनस आठ सेंटीमीटर के आसपास होगा, पर घुले घोले गए पदार्थ के कणों का आकार 10 की घात माइनस सात सेंटीमीटर से छोटा होगा। ठीक है, या तो इतना या तो इससे छोटा। तो ऐसे घोल को, ऐसे मिश्रण को हम विलयन कहते हैं, जो एक समांगी मिश्रण होता है। कैसा मिश्रण? समांगी मिश्रण। अब इस पे आ जाओ। यदि विलायक के कणों का आकार 10 की घात माइनस आठ सेंटीमीटर, जो कि तीनों में है पानी, इतना ही हो, पर जो पदार्थ आपने घोल रखा है उसके कणों का आकार बड़ा हो 10 की घात माइनस चार सेंटीमीटर से, इतने से बड़ा हो, तो ऐसे घोल को या मिश्रण को हम निलंबन कहते हैं। यह निलंबन है, जैसे पानी में रेत घोल दिया और जैसे यहाँ पानी में नमक घोल दिया। जो वास्तविक विलयन है उसके कणों का आकार 10 की घात माइनस आठ सेंटीमीटर से क्या होगा? बड़ा। ठीक है, सॉरी, 10 की घात माइनस सात सेंटीमीटर से क्या होगा? छोटा। और जो निलंबन है उसके कणों का आकार 10 की घात माइनस चार सेंटीमीटर से क्या होगा? बड़ा। अब यदि आपके पास कोई ऐसा घोल है या मिश्रण है जिसमें विलायक के कणों का आकार तो 10 की घात माइनस आठ सेंटीमीटर हो, जबकि घोले गए पदार्थ के कणों का आकार 10 के घात माइनस सात से, देखो 10 की घात माइनस सात से 10 की घात माइनस चार, देखो इन दोनों के बीच में हो इतने सेंटीमीटर के, तो ऐसे विलयन को, ऐसे मिश्रण को, ऐसे घोल को हम कहते हैं कोलाइडी विलयन। तो ऐसा होता है कोलाइडी विलयन। कोलाइडी विलयन की परिभाषा इस तरीके से सीखनी है आपको। भाई पानी में नमक घोल रखा तो वास्तविक विलयन होगा, पानी में रेत घोल रखा तो निलंबन होगा, पानी में गोंद घोल रखा तो कोलाइडी विलयन होगा। कोलाइडी विलयन के कणों का आकार वास्तविक विलयन से तो बड़ा होगा और निलंबन से होगा छोटा। ठीक है बेटे, रखोगे ध्यान। चलो आगे आ जाओ। अब हमें सीखना है, अब हमें सीखना है परिक्षिप्त प्रावस्था तथा परिक्षेपण माध्यम। परिक्षिप्त प्रावस्था और परिक्षेपण माध्यम क्या होते हैं, चलो समझते हैं। मुझे एक बात बताओ, कोई कोलाइडी विलयन है, कोलाइडी विलयन में आपके पास पानी है और पानी में आपने गोंद घोल रखा है।
तो ये जो पानी है ना, ये अधिक मात्रा में है, गोंद है कम मात्रा में। यदि ये वास्तविक विलयन होता तो मैं अधिक मात्रा वाले को तो कहता विलायक और कम मात्रा वाले को कहता विलेय, यदि ये वास्तविक विलयन होता। पर ये कोलाइडी विलयन है। कोलाइडी विलयन में जो अधिक मात्रा में घटक होता है ना, जिसके अंदर दूसरा घुलता है, उसे हम कहते हैं परिक्षेपण माध्यम। वास्तविक विलयन में जो चीज विलायक है ना, वो कोलाइडी विलयन में परिक्षेपण माध्यम है। और वास्तविक विलयन में जो विलेय है, कोलाइडी विलयन में आप उसे विलेय ना कहकर परिक्षिप्त प्रावस्था कहोगे। ठीक है, देखो क्या लिखा हुआ है, परिक्षिप्त प्रावस्था क्या होगी? गोंद। और परिक्षेपण माध्यम क्या होगा? जल। तो किसी कोलाइडी विलयन में जो घटक विलायक का कार्य करता है, यानी जो ज्यादा मात्रा में, जो पानी का कार्य, उसे परिक्षेपण माध्यम कहते हैं। तथा जो घटक परिक्षेपण माध्यम में घुला होता है उसे परिक्षिप्त प्रावस्था कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? परिक्षिप्त प्रावस्था। जैसे यहाँ एक एग्जाम्पल है, देखो एग्जाम्पल, पानी है, पानी में आपने क्या घोल रखा है? गोंद, और गोंद घोलने से कोलाइडी विलयन बन गया। क्या बन गया? कोलाइडी विलयन। तो पानी को तो कहोगे आप परिक्षेपण माध्यम और गोंद को कहोगे परिक्षिप्त प्रावस्था। मतलब जो ज्यादा मात्रा में है उसे परिक्षेपण माध्यम कहते हैं और जो कम मात्रा में है उसे परिक्षिप्त प्रावस्था कहते हैं। यदि आपका विलयन क्या है? कोलाइडी विलयन। कोलाइडी विलयन के लिए ही इन शब्दों का प्रयोग किया जाता है, परिक्षेपण माध्यम और परिक्षिप्त प्रावस्था का। अगला जो टॉपिक हमारे पास आया वो आया कोलाइडी विलयनों का वर्गीकरण। कोलाइडी विलयन होते हैं बेटे आठ प्रकार के। आप कहोगे कि सर विलयन तो आपने बताए थे नौ प्रकार के और कोलाइडी विलयन आप बता रहे कितने प्रकार के? आठ प्रकार के। ऐसा क्यों है? ऐसा पता क्यों है भाई? हमें इस बात का तो पता है कि आप पहले ठोस को ठोस में घोल दोगे, फिर ठोस को द्रव में घोल दोगे, फिर ठोस को गैस में घोल दोगे। इसी तरीके से द्रव को ठोस में, द्रव को द्रव में और द्रव को गैस में, ठीक है। फिर इसी तरीके से गैस को ठोस में और गैस को द्रव में। अब आप कहोगे कि सर गैस को गैस में भी तो घोल दो। मैं कहूंगा जब गैस को गैस में घोल लोगे तो गैस के कणों का आकार तो दस की घात माइनस सात सेंटीमीटर से छोटा ही होगा, और जब दस की घात माइनस सात सेंटीमीटर से छोटा होगा गैस के कणों का आकार तो फिर कोलाइडी विलयन तो बन ही नहीं सकता, वो तो वास्तविक विलयन ही बनेगा। तो गैस को गैस में घोलने पर हमेशा वास्तविक विलयन बनता है, इसलिए नौवां प्रकार जो है वो वास्तविक विलयन का तो हो सकता है, पर कोलाइडी विलयन नौ प्रकार के नहीं हो सकते। कोलाइडी विलयन कितने प्रकार के होते हैं? आठ प्रकार के होते हैं। हमारा हेडिंग क्या था?
हेडिंग था हमारा कोलाइडी विलयनों का वर्गीकरण। हमने बताया आठ प्रकार का होता है कोलाइडी विलयन। यहाँ तो हम क्रम संख्या लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे परिक्षिप्त प्रावस्था यानी जिसे आपने घोल रखा है, और यहाँ लिखेंगे परिक्षेपण माध्यम यानी जिसमें घोल रखा है, और यहाँ कोलाइडी विलयन का नाम, और यहाँ लिखेंगे उनके उदाहरण। ये उदाहरण लिखे हुए हैं एग्जाम्पल्स इधर देखो। सबसे पहला जो कोलाइडी विलयन है, आपको क्रम तो याद ही है। सबसे पहला है ठोस को ठोस में घोल रखा है, इसे हम कहते हैं ठोस सॉल। इसका नाम है कोलाइडी विलयन का ठोस सॉल। जैसे रंगीन रत्न व कांच, रंगीन रत्न जैसे मोती हैं, रूबी है, बहुत सारे अलग अलग तरह के पत्थरों के नाम होते हैं ना जो अंगूठी में पहनते हैं लोग बाग। तो ठोस सॉल कहते हैं जैसे रंगीन कीमती रत्न है, रंगीन कांच है, ये सब क्या होते हैं, ठोस का ठोस में कोलाइडी विलयन होते हैं और इसे हम कहते हैं ठोस सॉल। दूसरे प्रकार का जो कोलाइडी विलयन है उसमें ठोस को किसमें घोल दोगे, द्रव में। जब ठोस द्रव में घुलकर कोलाइडी विलयन बनाता है तो उसे कहते हैं सॉल। सॉल जहां भी शब्द आएगा समझ जाना, सॉल का मतलब है कोलाइडल सॉल्यूशन, ठीक है। कोलाइडी विलयन को ही सॉल कहते हैं। जैसे सल्फर को आपने, सल्फर माने गंधक को पानी में घोल रखा, तो गंधक ठोस है और पानी द्रव है, ठोस को द्रव में ही तो घोल रखा, देखो ठोस को द्रव में। जैसे नमक को बेंजीन में घोल रखा, यदि नमक को बेंजीन में घोल देते हो तब भी ठोस का द्रव में कोलाइडी विलयन बनता है, क्योंकि नमक क्या है ठोस पदार्थ और बेंजीन क्या है द्रव पदार्थ। उसके बाद नंबर तीन पर आता है ठोस का गैस में कोलाइडी विलयन, इसे हम कहते हैं ठोस एरोसोल। ठोस एरोसोल जैसे धुआं, जैसे धुआं, धुआं ठोस एरोसोल है। धुआं माने कार्बन के कण घुले होते हैं हवा में, तो कार्बन के कण तो ठोस हैं और हवा गैस है। नंबर चार, अब ठोस के तीनों तरह के कोलाइडी विलयन बन गए। चौथे तरह का कोलाइडी विलयन होता है द्रव का ठोस में कोलाइडी विलयन, इसे हम कहते हैं जेल या जेली, जैसे पनीर और मक्खन, ये दोनों द्रव घुले होते हैं ठोस में। नंबर पांच, द्रव का द्रव में कोलाइडी विलयन, जैसे पायस या इमल्सन, पायस या इमल्सन पर्यायवाची हैं, दूध पायस या इमल्सन है। नंबर छह, द्रव का गैस में कोलाइडी विलयन, जी इसे कहते हैं हम द्रव एरोसोल। इनके नाम है सबके कोलाइडी विलयन हो गए। जैसे कोहरा है, बादल है, कोहरे में क्या होता है, द्रव ही तो गैस में घुला होता है, पानी की बूंदें हवा में। नंबर सात, गैस का ठोस में कोलाइडी विलयन, ठोस फेन, जैसे फोम है, झावा पत्थर है, ठीक है, मतलब गैस घुली होती है ठोस में। आठवें नंबर का जो कोलाइडी विलयन होता है उसे वो होता है गैस का द्रव में कोलाइडी विलयन, जैसे आपका झाग या फेन इसे कहते हैं। साबुन के झाग देखे आपने, साबुन के झाग जो बनते हैं नहाते हुए, तो वो साबुन के झाग क्या होते हैं, गैस का द्रव में कोलाइडी विलयन होते हैं। और जब शेविंग कराने जाते हैं तो जो हमारा हेयर ड्रेसर है वो जब शेविंग के लिए क्रीम लगाता है तो उसमें भी तो झाग हो जाते हैं बहुत सारे, विप्ड क्रीम। तो ये सारे आठ तरह के कुल मिलाकर कोलाइडी विलयन हैं, इनके नाम आपको पता होने चाहिए। सीक्वेंस आपको मैंने सिखाई दिया किस तरह होगा सीक्वेंस, उसमें तो कोई गलती होनी नहीं चाहिए। पर कोलाइडी विलयन कुछ विशेष प्रकार के भी होते हैं, देखना जरा। यहाँ एक हेडिंग लिखी हुई है, नोट बहुत काम की है। यदि परिक्षेपण माध्यम आपका पानी है ना, जल, तो इस तरह के कोलाइडी विलयन को हम हाइड्रोसोल कहते हैं। हाइड्र माने जल, हाइड्र शब्द पानी के लिए इस्तेमाल होता है। हाइड्रोसोल का मतलब कोलाइडल सॉल्यूशन इन वाटर। परिक्षेपण माध्यम यदि पानी है तो इस तरीके के कोलाइडी विलयन को हाइड्रोसोल कहोगे। और यदि परिक्षेपण माध्यम अल्कोहल है तो इस तरह इससे बनने वाले कोलाइडी विलयन को आप कहोगे एल्कोसोल। अल्कोहल में बने कोलाइडी विलयन को एल्कोसोल कहते हैं और बेंजीन में बनने वाले कोलाइडी विलयन को बेंजोसोल कहते हैं। इनके नाम है कुछ स्पेशल, ठीक है, हाइड्रोसोल, एल्कोसोल, बेंजोसोल। अगले पॉइंट पर आते हैं। चलो अब हमें सीखना है कोलाइडो के गुण। पहला गुण देखो कोलाइडो का, पता चल गया ना कोलाइडी, कोलाइडी विलयन किसे कहते हैं। जब घोले गए पदार्थ के कणों का आकार 10 की घात माइनस चार से 10 की घात माइनस सात सेंटीमीटर के बीच में होता है। तो कोलाइडो का पहला गुण यह है कि कोलाइडी कणों का आकार बहुत छोटा होने के कारण इन्हें नग्न आंखों से नहीं देखा जा सकता। मतलब आप निलंबन के कणों को तो देख सकते हो नंगी आंखों से, ठीक है, पर आप निलंबन के अलावा कोलाइडी कणों को आप नग्न आंखों से नहीं देख सकते। अब देखो नेक्स्ट नंबर दो, यह एक विषमांगी मिश्रण होता है। कोलाइडी विलयन विषमांगी मिश्रण होता है। अभी आपको बताया था कि विषमांगी मिश्रण दो तरह के होते हैं, एक तो कोलाइड और एक तो निलंबन। निलंबन पानी में रेत घोल रखा, कोलाइड पानी में गोंद घोल रखा। नंबर तीन, शांत छोड़ने पर इनके कण तली में नहीं बैठते हैं, अर्थात कोलाइडी विलयन स्थायी होते हैं। आप कोई भी कोलाइडी विलयन लो, उसके कण नीचे नहीं बैठने के हैं, जैसे रेत के कण बैठ जाते हैं, निलंबन के कण बैठ जाते हैं ना नीचे, कोलाइडी विलयन के नहीं बैठने के नीचे कण, जैसे वास्तविक विलयन के कण नहीं बैठते नीचे। नंबर चार, इनके कणों को छान कर अलग नहीं किया जा सकता है। छान के नहीं अलग कर सकते क्योंकि साइज छोटा है ना, परंतु अपकेंद्रीकरण द्वारा अलग किया जा सकता है। जैसे कोलाइडी विलयन का उदाहरण दे रहा मैं आपको, जैसे दूध एक कोलाइडी विलयन है ना, दूध कोलाइडी विलयन है, तो यदि मैं आपको कहूं दूध में से क्रीम अलग करनी है तो क्रीम को अलग कर दोगे आप छान कर? नहीं कर सकते। तो क्या होता है, जो डेयरी वाले होते हैं ना, डेयरी की दुकानें, उनके पास एक मशीन होती है, सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन। उसमें वे दूध को भरकर घुमाते हैं बहुत तेज, जैसे मिक्सी होती है हमारे घरों में या मथनी होती है। तो उसमें क्रीम जो है उसका द्रव्यमान कम होता है और जो लिक्विड है, जो परिक्षेपण माध्यम है, क्रीम तो परिक्षिप्त प्रावस्था है और परिक्षेपण माध्यम है लिक्विड, उसका द्रव्यमान होता है ज़्यादा। तो जब उसे गोल गोल घुमाया जाता है ना मशीन में, तो ऐसी मशीन को हम कहते हैं अपकेंद्रित्र या सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन। और क्रीम अलग हो जाएगी और दूध अलग हो जाएगा। आपने नाम सुना होगा सपरेटा दही, सपरेटा दूध। सपरेटा सपरेटा सही शब्द है, सेपरेटेड यानी अलग करा गया, ठीक है। सपरेटा दूध की जो दही बनेगी उसका स्वाद भी अलग ही होगा बिल्कुल एकदम। तो इनके कणों को छानकर अलग नहीं किया जा सकता, परंतु अपकेंद्रीकरण, अपकेंद्रीकरण वो मशीन है जिसमें दूध को भर के घुमाया जाता है, और वो बिल्कुल ऐसी मशीन है जिसमें आप दही को भर के घुमाते हो और मट्ठा या छाछ अलग बन जाता है, मक्खन अलग निकल जाता है। अपकेंद्रीकरण द्वारा अलग किया जा सकता है। नंबर पांच, इनके कण फिल्टर पेपर के आर पार निकल जाते हैं। फिल्टर पेपर के आर पार निकल जाएंगे, छान नहीं सकते आप इन्हें। नंबर छह, इनसे गुजरने वाले प्रकाश का प्रकीर्णन हो जाता है। बिल्कुल, मतलब कोलाइडी विलयन में से जब प्रकाश निकलेगा तो प्रकाश के चलने का रास्ता दिखाई देगा, तो इनसे गुजरने वाले प्रकाश का प्रकीर्णन हो जाता है, जिसके कारण प्रकाश के चलने का मार्ग दिखता है। इस घटना को टिंडल प्रभाव कहते हैं। ध्यान रखना, टिंडल प्रभाव कहते हैं, ठीक है। जब कोलाइडी विलयन से प्रकाश गुजरता है और उसके चलने का रास्ता दिखाई देता है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे आपकी मम्मी जब झाड़ू लगाती है कमरे में और कमरे के किसी कोने से, झरोके से, रोशनदान से सूर्य के प्रकाश आता है और उसके चलने का मार्ग दिखाई देता है, तो वो भी बिल्कुल टिंडल प्रभाव जैसा ही है। इस प्रभाव को टिंडल प्रभाव कहते हैं। कभी-कभी आपने देखा होगा कि जो हमारे शहर में जब कभी सर्कस लगता है या डीजे में कुछ लाइटें लगती हैं ऊपर की तरफ को, जब लाइटें पूरे दिखाई देती हैं हमें, लाइटें, प्रकाश के चलने का मार्ग दिखाई देता है, टिंडल प्रभाव है, ठीक है। अब देखो एक क्वेश्चन है तीसरा एनसीईआरटी का, उदाहरण के साथ समांगी तथा विषमांगी मिश्रणों में विभेद कीजिए। अब आप कर ही लोगे विभेद तो। देखो, जिस मिश्रण के प्रत्येक भाग के गुण समान हों उसे समांगी मिश्रण कहते हैं, जैसे पानी में चीनी घोल दी। और जिस मिश्रण के प्रत्येक भाग के गुण समान नहीं होते हैं उसे विषमांगी मिश्रण कहते हैं, जैसे पानी में रेत घोल दिया। हो गया ना उदाहरण सही था आंसर। चलो अगला क्वेश्चन देखो क्या है।
अगला क्वेश्चन है, विलयन, निलंबन और कोलाइडी एक दूसरे से किस प्रकार भिन्न है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया। हमें इन तीनों में अंतर देखना है बेटे, इन तीनों में अंतर देखना है। इन तीनों में एक तो हमारे पास वास्तविक विलयन है, एक हमारे पास कोलाइडी विलयन है और एक हमारे पास निलंबन है। तीनों के चित्र बना के दिखाए थे मैंने आपको, बर्तन लिए थे तीन तरह के। देखो, वास्तविक विलयन कणों का आकार कितना होता है? दस की घात माइनस सात सेंटीमीटर से छोटा। और निलंबन के कणों का आकार कितना होता है? दस की घात माइनस चार सेंटीमीटर से बड़ा। और यहाँ फिर कोलाइडी विलयन के कणों का आकार इनके बीच में होगा, दस की घात माइनस सात से दस की घात माइनस चार सेंटीमीटर। देखो दस की घात माइनस सात ये है, दस की घात माइनस चार ये है। नंबर दो, वास्तविक विलयन एक समांगी मिश्रण है और कोलाइडी विलयन विषमांगी मिश्रण होता है और निलंबन भी विषमांगी मिश्रण होता है। नंबर तीन, कण दिखाई देते हैं, नहीं देते हैं, छोटे कण हैं दिखाई नहीं देते, और कण सूक्ष्मदर्शी से दिखाई दे सकते हैं। कोलाइडी विलयन के कण सूक्ष्मदर्शी से दिखाई दे सकते हैं और निलंबन के कण नग्न आंखों से दिख सकते हैं, बड़े हैं ना साइज में इसलिए। नंबर चार, वास्तविक विलयन में अवयवों को छानकर अलग नहीं कर सकते और बेटे अपकेंद्रीकरण द्वारा अलग कर सकते हैं। दूध में से क्रीम अलग करनी, दूध कोलाइडी विलयन होता है ना, अपकेंद्रीकरण से होंगे, छान के भी नहीं अलग होने के हैं। निलंबन छान कर घटकों को अलग किया जा सकता है, इन्हें अलग कर लोगे आप छान कर। नंबर पांच, उदाहरण है पानी में चीनी घोल दी तो वास्तविक विलयन बन गया। इसका उदाहरण दूध या स्याही दोनों क्या है, कोलाइडी विलयन है। नंबर पांच, पानी में रेत घोल दिया तो निलंबन बन जाएगा। तो ये क्वेश्चन यदि एग्जाम में आया तो कर देना चाहिए आपको। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखो इस तरह का न्यूमेरिकल आता है पेपर में, ये न्यूमेरिकल है। एक संतृप्त विलयन बनाने के लिए 36 ग्राम नमक को 100 ग्राम जल में दो सौ तिरानवे केल्विन पर घोला जाता है। इस तापमान पर इसकी सांद्र सांद्रता प्राप्त कीजिए। ठीक है, देखो हमारे पास विलेय है, नमक कितना है 36 ग्राम, विलायक कितना है, पानी कितना था 100 ग्राम, तो विलयन कितना हो जाएगा, दोनों को जोड़ लो, 100 और 36 136 ग्राम हो गया विलयन। आपको निकालना है द्रव्यमान प्रतिशत। द्रव्यमान प्रतिशत में फार्मूला क्या होता है, विलेय का द्रव्यमान ऊपर लिखो, बटे में लिखो विलयन का द्रव्यमान और गुणा कर दो 100 से। विलेय कितना था ये रहा 36 ग्राम, विलयन कितना था 136 ग्राम और गुणा कर दी 100 से। ठीक है, चार से घट जाएगा, चार नम छत्तीस और चार तिया बारह और चार चौक सोलह, तो ये आ गया नौ की सौ में गुणा नौ सौ बटे चौंतीस भाग करोगे इतने प्रतिशत आ गया आंसर हमारा। कर लोगे इसे तो? चलो आगे आते हैं। अब हमें पढ़ना है ध्यान से देखना, अगले थोड़े से प्रैक्टिकल हैं छोटे छोटे आसानी से समझ में आ जाएँगे। अब हमें पढ़ना है मिश्रण के घटकों का पृथक्करण। भाई मिश्रण जो विषमांगी मिश्रण होता है, उसके घटकों को तो आप आसानी से भौतिक विधियों द्वारा अलग कर सकते हो, उसमें तो कुछ विधियाँ हमें सीखनी है, कुछ विशेष विधियाँ सीखनी है। नंबर एक, मान लो रंग वाले घटक जिसे आप डाई कहते हो, डाई को नीले या काले रंग की स्याही से पृथक करना है। आपकी जो स्याही है, पेन की स्याही कह दो चाहे, जो पेन में डलती है स्याही, उसमें कलर तो होगा ही। आपको उस स्याही में से कलर कलर को हम डाई भी कहते हैं, उसे अलग करना है। तो आप एक काम करो, एक ये दिखाई दे रहा होगा चित्र आपको। इस चित्र में हमने नीचे तो भर रखा है, यहाँ तो भर रखा है पानी। ये जो बीकर है ना, ये क्या है बीकर? इस बीकर में नीचे बर्नर लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है? बर्नर। या स्पिरिट लैंप यूज़ करो। बर्नर के ऊपर हमने बीकर रख दिया, बीकर में भर दिया पानी, आधा ही भरना है यहाँ तक, यूँ नहीं कि पूरा लबालब भर दिया। उसके ऊपर रखना आपको वॉच ग्लास। क्या है? वॉच ग्लास है, ये कांच की एक प्लेट सी होती है, लैब में भी रखी रहती है आपके। वॉच ग्लास के ऊपर साही रख दो, साही की कुछ बूंदें डाल दो इसके ऊपर। जब आप इसे बर्नर को जलाओगे तो पानी गर्म होगा, पानी गर्म होगा तो इसकी भाप बनेगी, भाप गर्म करेगी वॉच ग्लास को जो ऊपर प्लेट रख रखी है आपने बीकर के ऊपर। और जब प्लेट यानी वॉच ग्लास गर्म होगा तो उसमें जो स्याही डाल रखी, स्याही की बूंदें ऊपर डाल रखी ना ये आपने बहुत सारी, वो गर्म होगी, गर्म होगी तो पानी तो वाष्प बन के उड़ता रहेगा, पानी तो भाप बन के उड़ेगा। और यहाँ आपके पास क्या बच जाएगी फिर? फिर सिर्फ आपके पास ये डाई बच जाएगी, डाई यानी कलर, ये कलर कलर बचा जाए, बच के रह जाएगा। इसका मतलब यह है कि हमने पानी को भाप बनाकर उड़ाया है तो कौन सी विधि का प्रयोग किया है? वाष्पीकरण का। यानी आपने स्याही को गर्म किया है जिसकी वजह से पानी तो सारा भाप बन के उड़ गया और आपके पास क्या बचा? रंग या डाई बच गया। बताओ प्रैक्टिकल समझ में आया क्या? कर लोगे? तो आप स्याही में से कलर को अलग कर लोगे। चलो आगे आते हैं। अभी इस प्रैक्टिकल को समझो जरा ध्यान से। देखो दिखाई दे रहा क्या सही, या जूम करूँ थोड़ा? चलो देख लो, एक मिनट चेक कर लूँ मैं। उम्मीद है दिखाई दे रहा होगा, वैसे ज़्यादा इसमें समझने की आवश्यकता नहीं, मैं वैसे ही एक्सप्लेन कर दूँगा आपको। यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ एक चीज़ लिखी हुई है, देखो अभी मैं सारी चीज़ एक्सप्लेन कर दूँगा ना। ये जो टॉपिक है ना, ये है दूध से क्रीम को पृथक करना। भाई दूध से क्रीम को अलग करना आपको। इसमें एक बात लिखी हुई है कि आजकल बाजार में फुल क्रीम यानी संपूर्ण मलाई युक्त, टोंड, डबल टोंड प्रकार के दूध पॉलीपैक में बिकते हैं। दूध के इन प्रकारों के भिन्न भिन्न मात्रा में वसा होती है। इन प्रकारों में क्या होती है? वसा होती है अलग अलग मात्रा में। हमें इस क्रियाकलाप पर ध्यान देना हमें।
एक परख नली में थोड़ी मात्रा में फुल क्रीम युक्त दूध लेते हैं, दूध ले लिया, इसमें दो मिनट तक अपकेंद्रीय यंत्र यानी सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन में अपकेंद्रित करते हैं। हमने दूध लिया, सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन में डाल दिया, दो मिनट तक घुमा दिया। दूध को मथने पर ऊपर क्रीम की एक परत आती है जिसे पृथक किया जाता है। दूध में से क्रीम का पृथक्करण क्रीम के दूध से हल्का होने के कारण संभव होता है। ये क्रीम हल्की है दूध से, इसलिए क्रीम अलग होगी घुमाने पर। नगरों में कुछ मिल्क डेयरी की दुकानें होती हैं, ये दूध से क्रीम निकालती हैं। घरों में भी कुछ महिलाएँ बिजली से चलने वाली मिक्सी से क्रीम निकालती हैं। ठीक है बेटे, आगे समझ में। तो क्रीम निकालने के लिए आपको क्या यूज करना है? अपकेंद्रीकरण। कौन सी विधि यूज करनी है? अपकेंद्रीकरण। अच्छा, अपकेंद्रीकरण मशीन आपको डेयरी पे रखी हुई दिख जाएगी, गोल गोल सी मशीन होती है, उसमें दूध भरो, घुमा दो, क्रीम अलग हो जाएगी उसमें से। इस अपकेंद्रीकरण विधि के कुछ अन्य अनुप्रयोग भी हैं, जैसे पैथोलॉजी प्रयोगशाला में रक्त व मूत्र की जांच करने में। भाई रक्त और मूत्र की जांच करने के लिए भी हमें उसे घुमाना पड़ता है अपकेंद्रित मशीन में, रक्त को भी और मूत्र को भी, जिससे अलग अलग हो जाए उसके कंपोनेंट और पता चल जाए कि इसमें क्या क्या चीज़ है। ठीक है, डेयरी तथा घरों में क्रीम से मक्खन निकालने में प्रयोग होता है। वॉशिंग मशीन में भीगे हुए कपड़ों से जल निकालने में, आपके जब वॉशिंग मशीन में आप कपड़े सुखाते हो तो उसे ड्रायर में डाल के घुमाते हो ना, तो वो भी तो एक तरह की अपकेंद्रीकरण मशीन ही सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन की तरह ही काम करता है। जब उसे गोल गोल घुमाओगे तो आपके कपड़े तो हल्के हैं, ठीक है, पर जो उनमें पानी भरा हुआ वो भारी है, तो पानी के ऊपर ज़्यादा अपकेंद्र बल लगेगा, बाहर की तरफ को निकल जाता है सारा पानी और कपड़े सूख जाते हैं आपके। ठीक है, सर्दियों में ज़्यादा यूज होता है उसका ड्रायर का। नंबर तीन, दो अघुलनशील द्रवों के मिश्रण को पृथक करना। भाई जैसे मैं आपको कहूं कि आपके पास पानी और मिट्टी का तेल है, उसे कैसे अलग करोगे? पानी और मिट्टी के तेल को ऐसे करोगे अलग। देखो क्रियाकलाप को तो आप पढ़ने की जरूरत नहीं है, पढ़ना चाहो पढ़ लेना, यहाँ प्रैक्टिकल पे ध्यान दो, इस वाले प्रैक्टिकल पे देख रहे हैं ना, इस प्रैक्टिकल को देख रहे हैं आप, चित्र को। इसमें हमारे पास एक कीप है, कीप में नीचे हमने स्टॉप कॉर्क लगा रखा है, यानी एक पेंच है, उसे कस रखा, कभी नीचे गिर जाए सारा मटेरियल टपक टपक के। पानी और मिट्टी का तेल जब आप एक बर्तन में भरोगे, ये आपके पास एक बर्तन है, इस बर्तन में आपने दो चीज ले रखी है, एक तो पानी है और एक है केरोसिन यानी मिट्टी का तेल। ठीक है, जब पानी और मिट्टी के तेल को आप आपस में मिलाओगे तो जब तक इस बर्तन को हिलाते रहोगे या इसमें एक चम्मच डाल के इसे हिलाते रहोगे तब तक तो ये मिले रहेंगे, और जब आप इसे हिलाना बंद कर दोगे, शांत छोड़ दोगे, तो आपको पता है कि नीचे तो होगा पानी।
और ऊपर क्या होगा, मिट्टी का तेल होगा ऊपर। हल्का होता है ना ये घनत्व, पानी पानी के घनत्व से कम घनत्व होता है। आप इन्हें दोनों को अलग अलग करना चाह रहे हैं ना, तो इन्हें इस कीप में भर दो ऊपर से। इस कीप को हम कहते हैं पृथककारी कीप, ठीक है, या सेपरेशन फनल। इसमें जब भरोगे तो ऊपर किसकी लेयर बन गई, ये जो लेयर बनी ना यहाँ से लेके यहाँ तक, ये तो बनी मिट्टी के तेल की परत, और नीचे वाली परत जो है वो पानी की परत है, जल की परत। नीचे इसके एक रख दो बीकर, जिसमें आपको सामान रिसीव करना है। ढीला करो पेंच को, नीचे पानी है ना, पानी है तो पानी की बूंद बूंद करके टपकती रहेंगी, और ये जो ज्वाइंट है ये वाला पानी और मिट्टी के तेल का नीचे आता रहेगा। जब ये ज्वाइंट यहाँ आ जाए नज़दीक तो इसे हटा दो और ज्वाइंट को निकाल दो किसी फालतू के बर्तन में। फिर उसके बाद आप तीसरा बर्तन रख दो, उसमें मिट्टी के तेल को निकाल लो। बताओ वो नहीं गएगा अलग। इस कीप को हम पृथककारी कीप या पृथक्करण कीप कहते हैं। ठीक है बेटे, कर लोगे इसे प्रैक्टिकल को। इसे निथारना ही कहते हैं, निथारना। इसके बारे में यही लिखा हुआ है बस। अब आ जाओ नंबर चार पर, नमक तथा अमोनियम क्लोराइड के मिश्रण को पृथक करना। नमक और अमोनियम क्लोराइड, नमक तो उड़ नहीं सकता, पर अमोनियम क्लोराइड एक एक खासियत है अमोनियम क्लोराइड में कि जब हम इसे गर्म करते हैं तो ठोस अवस्था से सीधा गैस अवस्था में बदल जाता है। ठोस अवस्था से सीधा गैस अवस्था में, यानी एक ऊर्ध्वपातज पदार्थ है ये। देखो प्रैक्टिकल कैसे करना है हमें, आप पूरा ध्यान इस प्रैक्टिकल पे दो, बाकी सोचने की जरूरत नहीं है कुछ भी। हमें क्या करना है, एक हमने लिया, ये क्या है, बर्नर, एक तो बर्नर या स्पिरिट लैंप ले लिया, और एक ली हमने चीनी मिट्टी की प्याली, ये एक प्याली है, चीनी मिट्टी का बर्तन है हमारे पास एक, और इसके ऊपर हमने लगा दी कीप, एक उल्टा फनल लगा दिया, ठीक है, ये लग, लिखा हुआ है उल्टी रखी कीप, और उसके ऊपर लगा दिया रुई का प्लग, यहाँ रुई से इसके मुंह को बंद कर दिया। पता चल गया बर्नर है, चीनी मिट्टी की प्याली है, इसके ऊपर उल्टी कीप रख दी, और और क्या रख दिया, रुई से इसे बंद कर दिया। अब इसमें यहाँ ढेर लगा दिया हमने, अमोनियम क्लोराइड है इसमें और नमक है, इन दोनों को अलग करना ना, गर्म कर दो बस। जब आप गर्म करोगे तो अमोनियम क्लोराइड उड़ना शुरू हो जाएगा, नमक तो नहीं उड़ने का है। अमोनियम क्लोराइड जब उड़ेगा तो उड़ के इसकी जो कीप की दीवारें हैं तो हवा से ठंडी हो रही ना, हवा की वजह से, तो ठंडी होने के कारण यहाँ ये जम गया, देखो ये जमता जा रहा, ठीक है। अमोनियम क्लोराइड की वाष्प जब उड़ी तो दीवारों से ठंडी होगी और ठंडी होके ठोसीकृत अमोनियम क्लोराइड वो जम जाएगा दीवारों पर। और जब कुछ मिनट हो जाएं तो इसे बर्नर को यहाँ से हटाओ और उसे कीप को सीधा करो और किसी चाकू जैसी चीज से सारे को खुरच लो, इसे खुरच लोगे ना तो सारा का सारा अमोनियम क्लोराइड आपको मिल जाएगा। तो इसे कहते हैं इस विधि का एक नाम है ऊर्ध्वपातन विधि। क्या नाम है? ऊर्ध्वपातन। समझ में आ गया होगा, ये तो पढ़ रखे छोटी क्लासेस में आपने। नेक्स्ट, अब देखो अगला क्या है। ये जो पांचवा है, छोटे छोटे प्रैक्टिकल है, काली स्याही में विद्यमान डाइयों को पृथक करना। अभी आपने जो है स्याही से पानी को अलग करके, आपने स्याही में से पानी अलग कर दिया था, डाई अलग कर दी थी, पर डाई माने कलर, पर एक कलर में कई सारे कलर होते हैं। एक डाई जो मिलकर बनी होती है ना, उसमें कई सारे कलर होते हैं एक कलर में। यदि आप चाहते हो कि उन सभी कलर को आप अलग अलग करो तो उसके लिए ये प्रैक्टिकल है, ध्यान से समझना जरा, बहुत आसान है। अलग अलग कलर करने हैं। आप सबसे पहले एक ये एक फिल्टर पेपर का टुकड़ा ले लो। ये जो है फिल्टर पेपर का एक टुकड़ा है, ध्यान से देखो, ठीक है। क्या है ये? ये फिल्टर पेपर का एक लंबा सा कागज काट लो। एक कागज काटने के बाद इस फिल्टर पेपर को एक तरफ से तीन इंच ऊंचाई पर एक रेखा खींच दो। ये रेखा खींची हमने, कितनी ऊपर खींची? तीन इंच पर। ये रेखा हमने खींची तीन इंच पर, और इसके ऊपर लगा दिया एक स्याही की बूंद। ये स्याही, जिस स्याही में से आपको सारे कलर, सारे घटक अलग अलग करने हैं। आपने क्या लिया? छनक पत्र यानी फिल्टर पेपर का एक लंबा सा टुकड़ा काट लिया और फिर उससे एक तरफ से तीन इंच ऊपर पेंसिल से निशान लगा दिया, एक लाइन खींच दी। उस लाइन के बिल्कुल बीच में स्याही का एक निशान, स्याही की एक बूंद टपका दो यहाँ, और फिर इसे सुखा लो। इतना काम कर लिया। इतना काम करने के बाद एक बीकर बीकर लो, बीकर में थोड़ा सा पानी भरो, जल भरो। जल भरने के बाद इस फिल्टर पेपर को, जिसमें आपने तीन इंच पर लाइन खींच रखी थी पेंसिल से और बीच में स्याही की एक बूंद गिरा के सुखा रखी थी, उसे आप इसमें अंदर डाल दो। और शर्त यह है कि जो आपका ये जो नीचे का सिरा है ना, इसका ये वाला सिरा नीचे का, इसका फिल्टर पेपर का, ये सिरा पानी को सिर्फ छूना चाहिए, बहुत हल्का सा टच करना चाहिए। जैसे यहाँ तक पानी है और ये आपका ये आपका फिल्टर पेपर है, तो फिल्टर पेपर पानी को सिर्फ टच करे, बस टच भी बस यूं समझो ना के बराबर टच ही कर रहा हो बस। तो जब टच करेगा ना तो होगा क्या, स्याही का निशान है इसमें, छनक पत्र है ये हमारे पास, जार ले रखा हमने, कागज की क्लिप से हमने इसे लगा रखा है, मतलब हमें पानी को सिर्फ छुआना है, पानी को छुआना है। तो क्या होगा, पानी इसमें चढ़ेगा ऊपर की तरफ, जैसे तौलिए में चढ़ जाता है ना, टॉवल में आपने देखा पानी, टॉवल का एक सिरा भी यदि पानी में डूबा हुआ हो तो पूरा का पूरा टॉवल गिल्ला हो जाता है। आपको एक सिरे को डुबाना है। जब आप एक सिरे को डुबाओगे ना, तो यह आपका था क्या, फिल्टर पेपर।
और आपने यहाँ लगा रखी थी वो स्याही की बूंद, और नीचे से पानी जो है धीरे धीरे ऊपर चढ़ेगा, इसमें ऊपर चढ़ेगा पानी, चढ़ते चढ़ते जब पानी यहाँ तक पहुंचेगा ना, तो इस डाई में मान लो तीन कलर हैं ए बी सी, तो जो भी कलर सबसे ज्यादा पानी में घुलता होगा, जो सबसे ज्यादा घुलनशील होगा, वो कलर आपको सबसे ऊपर उसकी इस तरीके की पट्टी दिखाई देगी। इन तीनों में से जो भी सबसे ज्यादा घुलता होगा, उससे कम जो घुलता होगा उसकी पट्टी यहाँ, जो सबसे कम घुल रहा उसकी यहाँ। तो आपको ये तीनों कलर फिर अलग अलग मिल जाएँगे कि ये जो कलर है डाई, ये इन तीन कलर से मिलकर बनी है। इस ये जो हमने मेथड पढ़ा ना, इसे कहते हैं क्रोमेटोग्राफी। क्या कहते हैं? क्रोमेटोग्राफी। नाम ध्यान रखना, क्रोमेटोग्राफी। क्रोमेटोग्राफी के और भी ज़्यादा प्रयोग हैं, बड़ी कक्षाओं में, ग्रेजुएशन में ज़्यादा पढ़ोगे आप इसे। अभी तो क्रोमेटोग्राफी ध्यान रखना। इसके कुछ और भी अनुप्रयोग है, जैसे डाई में से रंगों को अलग करना, प्राकृतिक रंगों से पिगमेंट को अलग करना, रक्त से नशीले पदार्थों को अलग करना। जैसे हमें यूँ देखना कि किसी आदमी ने कोई नशीला पदार्थ तो नहीं ले रखा, तो उसके खून की एक बूंद लेंगे और इसी तरीके से जैसे हमने स्याही की एक बूंद फिल्टर पेपर पे लगाई, इसी तरीके से हम एक बूंद खून की लगाएँगे और फिर देखेंगे उसने क्या क्या ले रखे नशीले पदार्थ। इस तरीके से प्रैक्टिकल करते हैं, जाँच करते हैं, ठीक है। उसके बाद है दो घुलनशील द्रवों के मिश्रण को पृथक करना। आपके पास दो द्रव हैं जो आपस में घुल जाते हैं और उन दोनों द्रवों को अलग करना आपको, तो बहुत आसान है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जैसे मैं आपको कहूँ कि मान लो मेरे पास एक द्रव ए है और एक द्रव बी है, दोनों घुल जाते हैं, पर इसका क्वथनांक है 80 डिग्री सी और इसका है 120 डिग्री सी, दोनों को अलग अलग करना, तो आप दोनों को इस फ्लास्क में रख दो, ठीक है। ये क्या है, गोल पेंदी वाला फ्लास्क है जिसे आसवन फ्लास्क कहते हैं हम। स्टैंड के ऊपर हमने लगा रखा है, ये क्लैंप है यानी इसे पकड़ने के लिए। यहाँ नीचे बर्नर है, स्टैंड है, सब पता आपको। हमें क्या काम करना है, यदि हमारे पास एक द्रव 80, एक का क्वथनांक 80, एक का 120, ये थर्मामीटर ऊपर लगा रखा हमने, थर्मामीटर, ये थर्मामीटर है यहाँ से यहाँ तक। आप इस इसे गर्म करो 80 डिग्री सी पर, थर्मामीटर से पता चल जाएगा। तो 80 डिग्री सी पर गर्म करोगे तो आपका ये वाला द्रव तो उड़ेगा और उड़ के यहाँ से जाएगा निकास नली से होते हुए, और जल संघनित्र द्वारा ठंडी हो जाएँगी इसकी भाप एक ही, और ठंडी होके यहाँ इकट्ठी हो जाएगी। जब यहाँ बूंद बूंद गिरनी बंद होगी तो इसका मतलब सारा ए आपने उड़ा दिया यहाँ से।
अब आप इसे हटा लो यहाँ से, इसके ऊपर लिख दो कि हमने ए को इसमें रख रखा है, शुद्ध ए को। अब क्या काम करो, अब आप टेम्परेचर को ले जाओ कहाँ तक, गर्म करके 120 तक। तो 120 तक जब लेके जा रहे हैं तो यहाँ कोई दूसरा बीकर रखना है आपको जो वेस्टेज के लिए है। और जब 120 पे पहुँचने के बाद यहाँ तेजी से बूंदें गिरनी शुरू हो जाएँ तो तीसरा रखना आपको बीकर, और तू तीसरे बीकर में 120 डिग्री सी पर आपको ये बी मिलना शुरू हो जाएगा। जब 120 पर टेम्परेचर रख रहे हो, टपकना बंद हो गया, यानी बी सारा उड़ गया, वहाँ से उठा के उसे रख दो अलग और उसके ऊपर लिख दो बी। बताओ समझ में आई क्या बात? इस, इसे हम विधि को कहते हैं आसवन विधि। क्या कहते हैं? आसवन। ये लिखा हुआ है यहाँ आसवन विधि। तो आसवन विधि से आप अलग कर सकते हो, ठीक है। जैसे जल और एसीटोन का विलयन में से जल और एसीटोन को अलग करना है। एसीटोन तो अट्ठानवे दशमलव तीन डिग्री सी पर उबलता है और पानी उबलता है सौ डिग्री सी पर। तो पहले सॉरी अठहत्तर दशमलव तीन डिग्री सी पर एसीटोन का क्वथनांक है। तो अठहत्तर दशमलव तीन डिग्री सी पे गर्म करोगे तो एसीटोन उड़ के यहाँ द्रव में बदल के यहाँ इकट्ठा हो जाएगा, और जब सौ पर गर्म करोगे तो पानी उड़ के द्रव में बदल के यहाँ इकट्ठा हो जाएगा। इस विधि को हम कहते हैं आसवन विधि। क्या कहते हैं? आसवन विधि। आगे चलो, ये छोटे-छोटे क्वेश्चन कभी-कभी आ जाते हैं एग्जाम में। आसवन विधि का ही एक रूप है जिसे हम कहते हैं प्रभाजी आसवन या फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। इसका प्रयोग तब किया जाता है यदि जो द्रव हैं उनके क्वथनांकों में 25 डिग्री सी से कम का अंतर हो। दो द्रव हैं और उनके क्वथनांकों में 25 डिग्री सी से कम का अंतर है, तो उन्हें अलग करने के लिए हम प्रभाजी आसवन विधि का प्रयोग करते हैं। और उसका चित्र यह है, बिल्कुल उसके जैसा ही है, सिर्फ एक चीज ये बढ़ी हुई है, ये वाली, इसे कहते हैं प्रभाजी कॉलम या प्रभाजी स्तंभ। मतलब ये जो है कम अंतर, यदि मैं कहूं कि मेरे पास दो द्रव हैं ए और बी और इसका क्वथनांक मान लो 80 डिग्री सी है और इसका क्वथनांक है अट्ठानवे डिग्री सी, या 100 कर दो, चलो इसका क्वथनांक मान लो 100 डिग्री सी है, तो दोनों के क्वथनांकों में देखो 25 से तो कम का ही अंतर है। कितने का अंतर है? 20 डिग्री सी का है। तो साधारण आसवन विधि से आप इन्हें अलग नहीं कर सकते क्योंकि इसके साथ ये भी थोड़ा बहुत उड़ जाएगा। तो हम प्रभाजी कॉलम लगा देंगे बीच में सिर्फ। ये प्रभाजी कॉलम जो है ना, जब आप इसे 80 पे गर्म करोगे इसे फ्लास्क को, तो थोड़ा बहुत पानी भी उड़ेगा, पर उस पानी को रोक लेगा, ये ये रोक लेगा कि तेरी अभी परमिशन नहीं है, पहले इसे जाने दे आर पार। तो पहले ये जाएगा और ये जाके यहाँ से फिर इसकी भाप ठंडा होके द्रव में बदल के यहाँ इकट्ठी होती जाएगी। तो प्रभाजी आसवन विधि का प्रयोग तब करते हैं जब द्रव जो हैं उनके दोनों द्रवों के मिश्रण में जो क्वथनांक है दोनों द्रवों के, उनमें 25 डिग्री सी से कम का अंतर है। देखो यहाँ लिखा हुआ है वायु से गैसों को प्राप्त करना। हमें वायु से गैसें प्राप्त करनी है तो हम प्रभाजी आसवन विधि का प्रयोग करेंगे।
सबसे पहले हम वायु लेंगे और वायु को दाब बढ़ाकर और तापमान कम करके उसे संपीड़ित और ठंडा कर देंगे। हवा को दाब तो बढ़ा देंगे, ताप घटे, ठंडा, ये द्रवीय वायु बना दिया हमने, उस सारी वायु को ठंडा करके द्रव में बदल दिया। और द्रव में बदलने के बाद फिर प्रभाजी आसवन कॉलम को धीरे धीरे गर्म करेंगे। प्रभाजी आसवन कॉलम में भेज दिया, उसे फिर जो द्रवित वायु है उसे धीरे धीरे गर्म करेंगे। तो गर्म करने पर क्या होगा, विभिन्न ऊंचाइयों पर गैस अलग अलग हमें प्राप्त होगी। ऑक्सीजन तो माइनस एक सौ तिरासी डिग्री सी पर अलग होगी, आर्गन होगी एक सौ छियासी डिग्री सी पर और नाइट्रोजन एक सौ छियानवे डिग्री सी पर। देखो माइनस है, माइनस में ये सारी वैल्यू, ठीक है। देखो चित्र को देखियो, चित्र से थोड़ा समझ में आएगा आपको, इस चित्र को देख लो। मतलब ये सिर्फ चीजें एक बार समझने के लिए है, कभी सोचो कि एग्जाम में चित्र बनाने के लिए आ जाएगा जी, चित्र बनाने की आवश्यकता नहीं, एग्जाम में नहीं आने का चित्र बनाने के लिए, तो समझाने के लिए मैं आपको बता रहा थोड़ा थोड़ा। देखो हमने छानक लिया, एक वायु की एंट्री कराई, यहाँ वायु पहुंची, उसे दबाया, अभी गर्म वायु है, गर्म वायु को जब इस चैम्बर में भेजते हैं ना इधर, तो इसमें आप देख रहे हैं नीचे से एक पाइप आ रहा, घूम के जा रहा ऊपर। इसमें हम जो है ना ठंडा जल भेजते हैं, यहाँ से जाता है ठंडा पानी और बाहर यहाँ से निकलता है। तो ये जो है, ये जो पाइप है, ये इस पूरी हवा को ठंडा कर देगा। कुछ तो हवा देखो यहीं द्रव में बैठ गई, यहाँ दिखा रही द्रव में बदल के बैठ गई हवा। और फिर क्या होता है कि जो शीतल संपीड़ित वायु, शीतल ठंडी हवा जो है वो यहाँ से, अभी तो गर्म थी, हमने ठंडी कर दी, ठंडी हवा को यहाँ ले जा रहे हैं हम। यहाँ ले जाने के बाद जो जो हवा ठंडी होकर बर्फ में बदल जाएगी, जैसे शुष्क बर्फ के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड CO2 gas यहाँ से निकल जाएगी बाहर, और बाकी गैस जो है वो सारी लिक्विड में कन्वर्ट होगी। ये जो नीचे दिखाई दे रहा ना आपको, ये पूरा द्रव अवस्था में गैस आ गई हमारी। और ये प्रभाजी आसवन कॉलम है। अब धीरे धीरे हम इसे गर्म कर रहे हैं। गर्म करने पर क्या हुआ कि जैसे ये अलग अलग निष्कासन, यहाँ से नाइट्रोजन गैस निकल जाएगी, यहाँ से आर्गन गैस निकल जाएगी, और लास्ट में आपके पास यहाँ द्रवीय ऑक्सीजन बचेगी, ऑक्सीजन मिली द्रव अवस्था में, ठीक है। तो ये अलग करने के तरीके हैं, इसमें ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं, आपको सिर्फ थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए। जैसे आपने देखा होगा यहाँ लिखा हुआ है, नगरों में जल घर से पीने योग्य जल की आपूर्ति, supply of drinkable water from water works. देखो इस तरह के प्लांट होते हैं नगरों में सप्लाई के लिए। ये जैसे हमारे पास जल का भंडार है, यहाँ से हम पहले टैंक में से गुजार रहे हैं, ठोस पदार्थों को नीचे बैठाने के लिए टैंक है जिसे कहते हैं तलहट टैंक। इसमें ठोस पदार्थ नीचे बैठ जाएंगे सारे जो अशुद्धियां हैं।
फिर भार या लोडिंग टैंक में भेजते हैं निलंबित अशुद्धियों के तलहट के लिए। इसमें भी कुछ अशुद्धियाँ जो निलंबित हो जाएँगी, रेत जैसी में नीचे बैठ जाएँगी। फिर उसके बाद छानक टैंक में गया हमारा पानी। छानक टैंक में क्या है, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। पानी तो ऊपर है, बारीक बालू भी है इसमें छानने के लिए, कंकड़ भी हैं, मोटे कंकड़ भी हैं, अलग अलग तरह के कंकड़ हैं। जब पानी ऊपर से उनमें सब में से गुजरेगा तो बहुत सारी चीज़ें छन जाएँगी उसमें। फिर उसके बाद लास्ट वाला जो टैंक है हमारा वो है बैक्टीरिया मारने के लिए क्लोरो क्लोरीनीकरण। क्लोरीन इसमें सप्लाई करी जाएगी पानी में जिससे बैक्टीरिया मर जाएँ, और फिर घरों में सप्लाई होगी इसकी। इसके बाद तो ये जो है हम पानी को शुद्ध करने के लिए कई सारे स्टेप ले रहे हैं, कई सारे स्टेप। अब आ जाओ अगली बात पर। देखो ये क्वेश्चन देखना ध्यान से क्या है। क्वेश्चन नंबर छः, पेट्रोल और मिट्टी का तेल आपस में घुलनशील हैं, उनके मिश्रण को आप कैसे पृथक करेंगे? पेट्रोल तथा मिट्टी का तेल के क्वथनांकों में 25 डिग्री सी से अधिक का अंतर है। तो 25 डिग्री सी से अधिक का अंतर है, वैसे कम का लिखना चाहिए। इसे अलग करने के लिए आप प्रभाजी आसवन विधि का द्वारा पृथक करेंगे इसे, ध्यान रखना। किस विधि द्वारा? प्रभाजी आसवन विधि द्वारा। जो धरती में से कच्चा तेल निकलता है ना, जिसे क्रूड ऑयल कहते हैं, तो उसमें से भी सारी चीज़ों को अलग करने के लिए प्रभाजी आसवन विधि का ही प्रयोग किया जाता है। अब आते हैं सातवें क्वेश्चन पर। पृथक करने की सामान्य विधियों के नाम बताइए। चलो बताते हैं। ए दे रखा है दही से मक्खन को अलग करना है, तो पता है आपको अपकेंद्रण विधि का प्रयोग करोगे आप, ठीक है। नंबर बी, दही से मक्खन अलग करते थे ना पहले गाँव में सब, वो जो घर में दादी होती थी या नानी, वो क्या करती थी, ऐसे यूँ ऐसे ही तो करते हैं गाँव में सब। एक बड़ी सी हंडी होती है, उसमें एक मथनी लगी होती है लकड़ी की, और दो रस्सियाँ ऐसे पकड़ के घुमाते हैं, तो वो सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन ही तो है वो, जिसे मथनी कहते हैं हम। समुद्री जल से नमक अलग करना है तो वाष्पीकरण ही तो करोगे, पानी उड़ जाएगा, नमक रह जाएगा। नमक से कपूर को अलग करना है तो ऊर्ध्वपातन ही तो करोगे, कपूर उड़ जाएगा और नमक रह जाएगा वहीं, गर्म करो उसे, कपूर तो उड़ जाएगा सारा, ठीक है। उसके बाद आठवां क्वेश्चन है पाठ्य निहित का, एनसीईआरटी का। क्रिस्टलीकरण विधि से किस प्रकार के मिश्रणों को पृथक किया जा सकता है, यह आपको ध्यान रखना है। क्रिस्टलीकरण विधि का प्रयोग किया जाता है ठोस पदार्थों के मिश्रण को अलग करने के लिए। इसे अलग करने के लिए, ठोस पदार्थों के मिश्रण को अलग करने के लिए। चलो अगला क्वेश्चन देखो। अगला हेडिंग है भौतिक परिवर्तन या फिजिकल चेंजेज। भौतिक परिवर्तन उसे कहते हैं जैसे मान लो आपके पास पानी है और आपने उसे ठंडा कर दिया और वो बन गया बर्फ।
तो आपने पदार्थ की अवस्था ही तो बदली, ये द्रव था वो ठोस में ही तो बदल दिया, बर्फ तो फिर दोबारा पानी में बदल जाएगा, बदल जाएगा ना। तो ऐसा परिवर्तन जिसमें पदार्थ की भौतिक अवस्था बदलती है और वो जो भौतिक अवस्था नई वाली है वो फिर दोबारा से पुरानी अवस्था में वापस आ सकती है, ऐसे परिवर्तन को हम भौतिक परिवर्तन कहते हैं। क्या कहते हैं? भौतिक परिवर्तन। तो यदि कोई पूछता है भौतिक परिवर्तन या फिजिकल चेंजेस का क्या मतलब है, तो आपको बताना है जिस परिवर्तन में पदार्थ की केवल भौतिक अवस्था बदलती है तथा पदार्थ अपनी पहली अवस्था में पुनः लौट सकता है, भौतिक परिवर्तन कहलाता है। इसमें नया पदार्थ नहीं बनता है। जैसे एग्जाम्पल देखो, जल का बर्फ बनना, यदि पानी बर्फ में बदल गया तो बर्फ भी तो पानी में बदल सकता है। दूसरा उदाहरण बर्फ का जल बनना, तीसरा जल का वाष्प बनना, चौथा वाष्प का जल बनना। तो ये सारे क्या हैं, उदाहरण ही तो हैं, मतलब ये आपस में बदल सकते हैं। भौतिक परिवर्तन की खासियत यह है कि उसमें पदार्थ की अवस्था बदलती है, नया पदार्थ नहीं बनता। जैसे कॉपर के तार में विद्युत का बहना, कॉपर के तार में विद्युत धारा बह रही है, आप करंट देना बंद कर दो तो नहीं बहने की, तो ये भी भौतिक परिवर्तन है। विद्युत बल्ब का प्रकाश देना, विद्युत बल्ब को ऑन रखोगे तो प्रकाश देगा, बंद करोगे तो प्रकाश देना बंद कर देगा, फिर अपनी पहली अवस्था में आ जाएगा। मक्खन का पिघलना, एक बर्तन में मक्खन रखा हुआ है, वो पिघल गया, द्रव अवस्था में बदल गया, ठंडा कर दो जम के फिर दोबारा से मक्खन में ही बदल जाएगा। समझ में आ गई बात? तो ये होता है बेटे, ये ऐसे परिवर्तन को भौतिक परिवर्तन कहते हैं। अब भौतिक परिवर्तन का भाई है रासायनिक परिवर्तन। रासायनिक परिवर्तन या केमिकल चेंजेज। क्या होता है रासायनिक परिवर्तन? रासायनिक परिवर्तन की खासियत ये होती है कि इसमें नया पदार्थ बन जाता है, नया पदार्थ। तो यहाँ लिखा हुआ है कि इस प्रकार के परिवर्तन में पदार्थ के रासायनिक गुणों में परिवर्तन होता है जिससे कोई नया पदार्थ बन जाता है। अब ये नया पदार्थ पुनः पुराने पदार्थ में नहीं बदल सकता है, यहाँ में आना चाहिए था, पुराने पदार्थ में नहीं बदल सकता है। ये नया पदार्थ फिर पुराने पदार्थ में नहीं बदल सकता। रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण देखो, पहला उदाहरण ईंधन का जलना। आपके पास मान लो लकड़ियाँ हैं, आपने उन्हें जला दिया तो जलने से कोयला बन जाएगा। क्या कोयले से दोबारा लकड़ियाँ बन जाएँगी? नहीं बनने की, क्योंकि पदार्थ ही बदल गया, पहले लकड़ी थी अब कोयला बन गया। ऐसा रासायनिक परिवर्तन होता है।
लोहे पर जंग लगना, भाई लोहे की अलमारी है आपके पास, उसके ऊपर जंग लग गया, तो क्या जंग लगा हुआ हिस्सा फिर दोबारा से पहले जैसा हो सकता है? नहीं, रासायनिक परिवर्तन है। लोहे से जंग बन सकता है पर जंग से लोहा नहीं बन सकता। दूध से दही बनना, भाई दूध आपका दही में बदल गया, अब क्या दही से दोबारा दूध बना दोगे आप? नहीं बना सकते। ऐसे परिवर्तन को कहते हैं रासायनिक परिवर्तन। ठीक है, आपने पानी में विद्युत धारा प्रवाहित करी और वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस में टूट गया, अब क्या हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस फिर दोबारा से पानी बना देंगी? नहीं। तो रासायनिक परिवर्तन की खासियत यह होती है कि रासायनिक परिवर्तन में पदार्थ नया बन जाता है, कोई नया पदार्थ, और फिर वो आसानी से पहले वाले पदार्थ में नहीं बदलता। यहाँ एक हेडिंग है नोट, और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मोमबत्ती का जलना भौतिक परिवर्तन भी है और रासायनिक परिवर्तन भी। अब क्यों? देखो, यह मोमबत्ती है हमारे पास, यह मोमबत्ती है, हमने यहाँ मोमबत्ती लगा रखी है और ये जल रही है यहाँ, यहाँ इसने जलना शुरू कर दिया। तो जब मोमबत्ती जलेगी तो क्या होगा, यहाँ मोमबत्ती का कुछ मोम जलने में इस्तेमाल होगा, यानी उससे प्रकाश होगा, ऊष्मा निकलेगी, कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलेगी। तो जितना मोम जल गया उसने तो अपनी अवस्था बदल दी, धुआँ भी तो बना दिया उसने। तो जल, यदि मोम जल रहा है तो वो रासायनिक परिवर्तन है, पर जो आसपास का मोम है वो तो पिघल के नीचे भी तो गिर रहा होगा यहाँ। तो आसपास का मोम जो पिघल के नीचे गिर रहा है वो भौतिक परिवर्तन है। इसलिए हम कहते हैं कि मोमबत्ती का जलना भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन दोनों का क्या है, मिश्रण। ठीक है, चलो इस क्वेश्चन को देखो जरा। क्वेश्चन है बेटे, निम्नलिखित को भौतिक तथा रासायनिक गुणों में वर्गीकृत कीजिए। भौतिक तथा रासायनिक परिवर्तन में वर्गीकृत कीजिए। यहाँ गुणों की जगह क्या आने चाहिए, परिवर्तन। भौतिक तथा रासायनिक परिवर्तनों में वर्गीकृत कीजिए। भौतिक और रासायनिक परिवर्तन बताने हैं। चलो देखते हैं कौन कौन से हैं। यहां से स्टार्ट है, आप बता दोगे एकदम। पहला है पेड़ों को काटना। पेड़ों को काटना भौतिक परिवर्तन है। पेड़ों को काटने से कोई पदार्थ थोड़ा ही बदल रहा, कटने से पहले भी में पेड़ थे और कटने के बाद भी पेड़ ही हैं, तो पदार्थ तो नहीं नया बना, तो भौतिक परिवर्तन है। उसके बाद मक्खन का पिघलना, यह भी भौतिक परिवर्तन है। अवस्था ही तो बदली पदार्थ की, मक्खन ठोस था पिघल के द्रव हो गया। नंबर तीन, अलमारी में जंग लगना, यह रासायनिक परिवर्तन है।
नंबर चार, जल का उबलकर वाष्प बनना, यह भौतिक परिवर्तन है, आपको पता है। विद्युत तरंग का जल में प्रवाहित होना तथा उसका हाइड्रोजन व ऑक्सीजन गैसों में विघटित होना, अभी मैंने बताया था रासायनिक परिवर्तन। नंबर छह, जल में साधारण नमक का घुलना, भौतिक परिवर्तन है, अलग हो जाएगा नमक आसानी से। नंबर सात, फलों से सलाद बनाना, फलों को काट काट के सलाद बना दिया आपने, तो है तो अब भी फल ही, ऐसा तो नहीं है कटने के बाद में कुछ और ही बन गए, तो भौतिक परिवर्तन है। नंबर आठ, लकड़ी और कागज का जलना रासायनिक परिवर्तन है। यदि लकड़ी और कागज आपने जला दिया तो राख बन जाएगी, लकड़ी से कोयले और कागजों से राख, और वो फिर दोबारा अपनी पहली अवस्था में नहीं आएगी। अब हम बात करेंगे शुद्ध पदार्थों के प्रकार की। दो प्रकार के होते हैं शुद्ध पदार्थ, एक तो तत्व हैं, एक तो यौगिक हैं। पढ़ लिया था शुरू में ही। तत्व की खासियत क्या होती है, तत्व को एलिमेंट कहते हैं। तत्व पदार्थ का वह मूल रूप होता है जिसे किसी भी रासायनिक क्रिया द्वारा अन्य सरल पदार्थों में विभाजित नहीं किया जा सकता है। ठीक, तत्वों के प्रकार, तत्व तीन प्रकार के होते हैं, ध्यान से समझो। एक तो होती है धातु, एक होती है अधातु और एक होती है उपधातु। तीन तरह के तत्व होते हैं, धातु, अधातु और उपधातु। इन तीनों के बारे में पढ़ रहे चलो। सबसे पहले हम पढ़ेंगे धातु के बारे में। सबसे पहले पढ़ते हैं धातु को इंग्लिश में कहते हैं मेटल। धातु वह तत्व होता है जिसमें निम्न गुण पाए जाते हैं। पहला गुण, ये जो पहला गुण है ये धातु की यही खासियत है सबसे बड़ी, इसलिए धातु को धातु कहते हैं। इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति, धातुओं में इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति होती है। नंबर दो, चमक होती है धातुओं में। नंबर तीन, धात्विक ध्वनि होती है। जब धातु पर हम उंगली इस तरीके से मारते हैं या किसी कठोर चीज को तो टन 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 की आवाज आती है ना, जैसे स्कूल की घंटी बजती है आपके, उसे कहते हैं धात्विक ध्वनि। नंबर चार, आघात वर्धनीय। धातुओं पर यदि चोट मारते हैं हथौड़े से तो वो फैलती चली जाती हैं, इस गुण, इस गुण को कहते हैं आघात वर्धनीय। आघात माने चोट, वर्धनीय माने बढ़ना, तो धातुएं आघात वर्धनीय होती हैं। धातुएं तन्य होती हैं, यानी उनके तार बनाए जा सकते हैं खींचकर। नंबर छह, ऊष्मा व विद्युत की सुचालक होती हैं धातुएं। उदाहरण, सोना धातु है, चांदी धातु है, तांबा धातु है, जस्ता धातु है, लोहा धातु है। ठीक है बेटे, अब धातु का ही भाई है अधातु। ठीक है, नंबर दो पे हमें पढ़ना है तत्व, जो पढ़ना है अधातु या नॉन मेटल। क्या होता है? अधातु वह तत्व होता है जिसमें निम्न गुण पाए जाते हैं। नंबर एक, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति। धातु की तो आदत होती है इलेक्ट्रॉन देने की और अधातु की आदत होती है इलेक्ट्रॉन लेने की। नंबर दो, रंगीन, अलग अलग रंगों की होती हैं अधातुएं। नंबर तीन, ऊष्मा व विद्युत की कुचालक होती हैं अधातुएं। चमकहीन होती हैं, भंगुर होती हैं, यानी मुड़ने की नहीं टूट जाएँगी, मुड़ने की नहीं टूट जाएँगी। जैसे एग्जाम्पल, कार्बन अधातु है, गंधक अधातु है, iodine, bromine, hydrogen, oxygen, chlorine, ये सब क्या हैं? अधातु। अब अधातु की तरह एक चीज और है, उपधातु। क्या है बेटे? उपधातु। तो नंबर तीन पर हमें पढ़ना है उपधातु या मेटेलॉइड्स। क्या होती है उपधातु? उपधातु वह तत्व होता है जिसमें धातु व अधातु दोनों के मिश्रित गुण होते हैं। एग्जाम्पल बोरोन, सिलिकॉन, जर्मेनियम। ये इसमें कुछ गुण तो धातुओं के होते हैं और कुछ गुण होते हैं अधातुओं के, ठीक है। और अब हमें पढ़ना है यौगिक। यौगिक को हम कंपाउंड कहते हैं। यौगिक तो मैंने बता ही दिया था आपको। ये दो या दो से अधिक तत्वों के निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोग से बनते हैं। जैसे H2O, CO2, CH4, ये सब क्या हैं? यौगिक हैं। क्या हैं ये सब? यौगिक। ठीक है बेटे, बताओ समझ में आई क्या बात? आ गया समझ में? तो बेटे मुझे उम्मीद है कि आज जो जो चीज़ें मैंने आपको पूरा लेसन कंप्लीट करा दिया है, जो जो चीज़ें मैंने आपको पढ़ाई हैं वे आपके समझ में आ गई होंगी। और ये हमारा दूसरा लेसन भी कंप्लीट होता है। बस मेहनत और ईमानदारी से पढ़ाई करते रहो और अपने हैंड रिटन नोट्स बनाते रहो। तो thank you very much for watching this video. Okay, bye.